अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। Data is the new oil, यानी कि डेटा जो है वो नया तेल है। जैसे सारी की सारी दुनिया इस वक्त तेल के पीछे पड़ी हुई है, इसी तरीके से अब फ्यूचर में दुनिया सारी की सारी डेटा के पीछे पड़ी होगी। अब जितना डेटा ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा आपको काम करना पड़ेगा उस डेटा से डिसीजन मेकिंग करने के लिए। अब वो जैसे बिलावल ने बोला है ना कि जितनी बारिश होती है उतना पानी आता है, ज़्यादा बारिश होगी तो ज़्यादा पानी आएगा, कम बारिश होगी तो कम पानी आएगा। सिमिलर इसी तरीके से जितना ज़्यादा डेटा होगा उतना ज़्यादा उससे सेंस बनाना मुश्किल होता है। अब data visualization एक टेक्निक है जो डेटा से सेंस बनाने के लिए हमें हेल्प आउट करती है। data visualization के लिए काफ़ी टूल्स अवेलेबल हैं, एक का नाम है Python, एक का नाम है आर। ये दोनों कोडिंग बेस्ड टूल्स हैं। फिर इसके बाद आपके पास ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस वाले टूल्स आते हैं जिसके अंदर Power BI है, एक्सेल है, tableau है, and there are many other tools out there. इस कोर्स के अंदर हम tableau को बहुत ही डिटेल में सीखने वाले हैं और आपको data visualization की सारी की सारी टेक्निक्स मैं सिखाने वाला हूँ। tableau क्यों ज़रूरी है? क्योंकि more than I would say 70% of the industries in Pakistan are using Tableau. और इवन दो बिजनेस एनालिटिक्स के लिए या data analytics के लिए tableau बहुत ही हाई कंप्यूटेबल या आप कह सकते हैं पावरफुल टूल है जो यूज़ किया जाता है। इवन दो इंडस्ट्रियल सेक्टर भी इसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं as compare to coding based tools. Reason क्या है? कोडिंग को सीखने के लिए आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, लेकिन ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस को यानी कि गुई को यूज़ करके यानी कि tableau जैसे टूल को यूज़ करके आप बहुत ईजीली आसानी के साथ जल्दी में सीख जाएंगे। और इस पूरे कोर्स के अंदर आपको tableau मैं शुरू से एंड तक सिखाने वाला हूँ। इवन दो मैं ये कहता होता हूँ कि आप अपना पीसी स्टार्ट करने से लेके एंड तक सीखेंगे कि tableau क्या होता है, कैसे यूज़ करना है data visualization के लिए। आपने अपना पीसी ऑन नहीं किया हुआ, मोबाइल पे सुन रहे हैं तो अपना पीसी ऑन कर लें। अगर पीसी पे बैठे हैं तो होपफुली हमने यहीं से स्टार्ट करना है कि आपका पीसी ऑन हो गया। मेरा नाम है doctor Mohammad Ammar Tufail, I am a PhD in data science in agriculture और मैं पिछले पाँच साल से data science, data analytics, bioinformatics के अंदर काम भी कर रहा हूँ और पढ़ा भी रहा हूँ। अगर आपने और भी कोर्सेज हमारे एक्सप्लोर करने हैं तो आप codanics डॉट कॉम पे जाएं, वहाँ पे जाके आप सब कुछ देख सकते हैं। लिंक आपके सामने मैं अभी आपको दिखाता हूँ। आपने क्या करना है, गूगल पे जाना है, यहाँ पे लिखना है codanics डॉट कॉम या codanics लिखेंगे, ये वेबसाइट आपके पास ओपन हो जाएगी। इस कोर्सेज के ऊपर आपने क्लिक करके हमारे जितने भी कोर्सेज हैं यहाँ पे अवेलेबल हैं, you can explore those courses. आप Python भी सीख सकते हैं, एआई भी सीख सकते हैं और बहुत ज़्यादा और भी कुछ सीख सकते हैं। ठीक हो गया। तो अब हम स्टार्ट करेंगे कि tableau होता क्या है, किस लिए यूज़ होता है, कौन सा वर्जन इसका आपने इंस्टॉल करना है और किस तरीके से आपने इसको यूटिलाइज करना है। और प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी एक्सप्लोर करें। वो कैसे करना है, आपने गूगल पे जाना है अगेन, यहाँ पे लिखना है codanics और साथ में लिख देना है यूट्यूब, तो आपके सामने ये पहला ही हमारा चैनल आ जाएगा जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। और प्लीज़ इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारी प्लेलिस्ट को एक्सप्लोर ज़रूर करें because we are uploading a lot of videos. अभी तक हमने तकरीबन 1600 प्लस जो वीडियोज़ हैं वो अपलोड कर दी हुई हैं। Your supports, your support matters a lot. See you in the next video, जहां पे हम tableau को बिल्कुल सिरे से शुरू करने वाले हैं। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Tableau के इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से ऑफिशियल रिसोर्सेज हैं जहां से आप tableau सीख सकते हैं। ऑब्वियसली पहला हमारा ही है <laughs> codanics डॉट कॉम, और यहाँ पे urdu के अंदर जिस तरीके से आपको सिखाया जा रहा है या कहीं और पे इस तरीके से नहीं सिखाया जाएगा। सेकेंडली ऑफिशियल पेज tableau का, जहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, आप यहाँ पे tableau डॉट कॉम, फिर इसके प्रोडक्ट्स यहाँ पे आप आ जाएं तो यहाँ पे रिसोर्सेज पे क्लिक करें, रिसोर्सेज के बाद लर्निंग tableau के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये इस तरीके से स्टार्ट हो जाएगी। फ्री ट्रेनिंग वीडियोस भी हैं, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये सारी इनकी फ्री ट्रेनिंग वीडियोस हैं, कैसे आपने स्टार्ट करना है और गेटिंग स्टार्टेड से लेके tableau प्रेप के तक हर एक चीज़ यहाँ पे बताई हुई है। तो आपसे रिक्वेस्ट ये है कि आप जब साइन इन करें तो प्लीज़ यहाँ से इनकी वीडियो से आप सीख सकते हैं, और कभी भी कोई प्रॉब्लम आए you can also explore their videos. ये बताने का मकसद ये है कि जो हम आपको सिखा रहे हैं, हम यहाँ से मटेरियल नहीं उठा रहे सारे का सारा, हमने डिफरेंट किस्म के कोर्सेरा के अकाउंट से, अ, कोर्सेरा की वेबसाइट से डिफरेंट कोर्सेज किए हैं और सर्टिफिकेशन ली हैं, and then we are actually have we have prepare this course for you guys. ठीक है, तो अगर आपको खुद से सीखना है so these are the resources. Tableau की इस सीरीज़ में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ और इस कोर्स में आपको दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है कि जहाँ पे आपको सारे के सारे कोर्स के कंटेंट मिल जाएंगे। अब हम बात करते हैं कि tableau को इंस्टॉल कैसे करना है और कौन सा वर्जन जो है आज हम इंस्टॉल करने वाले हैं और इस पर काम करने वाले हैं। फिर tableau के ऊपर data visualization करेंगे। टाइम ज़ाया किए, किए बिना चलते हैं। स्क्रीन आपके सामने है जनाबे वाला। यहाँ पे आपने लिखना है tableau public. Tableau public पे जाके आपने पहली वेबसाइट पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपके सामने गो टू tableau public आ जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपने tableau public के लिए यहाँ से साइन अप कर लेना है। पहली चीज़ ये। सेकेंडली आपने क्या करना है, tableau public को आपने डाउनलोड भी करना है। अब मैं tableau public के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं tableau public download public edition, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ से tableau public को डाउनलोड करना है। और ऑब्वियसली आपको पता है कि डाउनलोड द ऐप करने के लिए यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देनी पड़ेगी। मैं डाउनलोड द ऐप करता हूँ, ये कुछ इन्फॉर्मेशन मांग रहा है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ अम्मार तुफैल, बिजनेस ईमेल कोई भी लिख सकते हैं। मैं यहाँ पे info at codanics dot com लिख देता हूँ। कंट्री हमारा pakistan है, मैं यहाँ पे pakistan लिखूँगा because even though I am in Germany, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि pakistan बेस्ड जो है वो काम किया जाए। यहाँ पे मैंने लिखा, मेरे पास ये अब डाउनलोड होगा। Thank you for downloading Tableau Public Edition. If you download doesn't begin automatically, click on this or this. ठीक है, लेट्स सी जी कोई चीज़ ब्लॉक तो नहीं कर रही। ऑलवेज पॉप अप, डन।
मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, it's started downloading now. So मेरे पास tableau public यहाँ पे इंस्टॉल, अ, डाउनलोड हो रहा है। आप इसकी मीनवाइल यहाँ पे अपनी आईडी भी बना लेंगे tableau की, ताकि आप इसको यूटिलाइज भी कर सकें। अब होता क्या है कि जब आपने tableau public को यूज़ करना है तो आपके पास ये वेबसाइट है, जैसे मैंने tableau public पे जाके क्रिएट पे जाके वेब ऑथरिंग और download Tableau desktop public edition यहाँ पे क्लिक किया था, यहाँ से डाउनलोड हो गया, ये वेब ऑथरिंग है। यहाँ से लर्न पे क्लिक करने के बाद आपके पास बेतहाशा tableau के रिसोर्सेज यहाँ पे स्टार्ट हो जाते हैं। हाउ टू वीडियोस के अंदर आप सैम्पल डेटा भी देख सकते हैं, कम्युनिटी रिसोर्सेज भी देख सकते हैं, there are many other things, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से सैम्पल डेटा को डाउनलोड भी करेंगे एक्सेल की शीट्स के अंदर और इन पे काम करना हम स्टार्ट करेंगे। जैसे हमारे पास ये डाउनलोड हो जाएगा then we will install that as well, और इसको हम और भी अच्छे तरीके से सीखेंगे। तो हम यहीं से डाउनलोड करेंगे और फिर इस पर काम करना स्टार्ट कर देंगे। और आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि प्लीज़ इस वेबसाइट को ज़रूर एक्सप्लोर करें, क्योंकि एक्सप्लोर करने से आपको समझ आएगी कि किस तरीके से tableau जो है वो काम कर रहा है। अब यहाँ पे, अ, मेरे पास ये डाउनलोड हो गया। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इट्स ऑलमोस्ट डन। फाइनल जो क्रोम साहब हैं वो काम कर रहे हैं। आपने क्या करना है, यहाँ पे अपनी आईडी मीनवाइल बना लेनी जो मैंने आपको बताया। अब जैसे मेरे पास डाउनलोड होगा मैं वापस जाऊँगा डाउनलोड्स के अंदर। डाउनलोड्स के अंदर जाने के बाद ये मेरे पास एक फ़ाइल पड़ी हुई है, मैं इसको राइट क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। इसको मैं ओपन करता हूँ, it will take some time. तो जैसे मेरे पास ओपन होगी then we will install this. ये मेरे पास जी फाइल ओपन हो चुकी है, ठीक है। अब इस फाइल के साथ साथ मैं यहाँ पे टर्म्स एंड एग्रीमेंट को एक्सेप्ट कर लेता हूँ। Do not send me the product, do not send the product use data. फिर इंस्टॉल पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे ये कह देता है कि जनाब आपका जो है do you want to allow this app to make changes to your device, I said yes. तो यहाँ से हम इसको इंस्टॉल करना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कि sometimes it takes a lot of time to just to download, तो आपने थोड़ी धीरज रखनी है और फिर इस चीज़ को इंस्टॉल करना है। अब अगर आपके पास यहाँ पे tableau जैसे public इंस्टॉल होगा देन यू विल सी कि आपके पास यहाँ पे tableau public जो है ऑटोमेटिकली, अ, चलना भी स्टार्ट हो जाएगा। And this is how your Tableau is opening here, ठीक है। सेकंड एक और चीज़ है जनाबे वाला, जिनके पास स्टूडेंट आईडी है और जिन लोगों के पास, अ, यहाँ पे मैं पहले लिखता हूँ tableau फॉर स्टूडेंट्स, आपने क्या करना है, tableau फॉर स्टूडेंट्स पे जाना है और यहाँ पे अपना फ्री का tableau एक साल के लिए आपको मिलेगा या बारह माह के लिए, छः माह के लिए, उसको आपने डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। अगर आप tableau फॉर एजुकेशन पे क्लिक करते हैं, tableau फॉर टीचर्स है मेरे ख्याल से, या फॉर टीचिंग, तो आप यहाँ से tableau फॉर टीचिंग के ऊपर भी जा सकते हैं। मेरे पास ये जर्मन में आ रही है वेबसाइट, मैं कोशिश करता हूँ कि इंग्लिश वाली ओपन करूँ।
So here you go, आप यहाँ पे इंडिविजुअल लाइसेंस भी ले सकते हैं और मल्टीपल भी। सो, अगर आप टीचर हैं तो आपको इनका प्रोफेशनल वर्जन भी मिल जाएगा। इसके अलावा आपकी यूनिवर्सिटी भी अक्सर औकात आपको डिफरेंट वर्जन दे रही होती है, बट हम इस कोर्स के लिए tableau public को यूज़ करने वाले हैं ताकि सभी जो हैं एक ही स्टेज के ऊपर काम करें। ये है जी tableau हमारे पास। अब नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि tableau को इंस्टॉल तो हमने कर लिया, अब हमने tableau को यूज़ कैसे करना है और किस तरीके से इसकी पावर को यूटिलाइज करते हुए हमने डिफरेंट किस्म के डैशबोर्ड बनाने हैं। लेकिन सबसे पहले आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब और यूट्यूब चैनल codanics डॉट कॉम पे जाके आप यूट्यूब चैनल का लिंक भी देख सकते हैं और इस कोर्स को अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। ठीक हो गया। tableau की वर्क स्पेस कैसी दिखती है, इस लेक्चर में हम यही देखने वाले हैं। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। तुसी सीख रहे हो कि नहीं, मैं दसते हो कमेंट सेक्शन के अंदर। Let's jump into the screen. यहाँ पे क्लिक करता हूँ मैं, डबल क्लिक अपना tableau public जो है उसे ओपन करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि जैसे मैंने tableau को ओपन किया तो मेरे पास कुछ इस तरीके से, अ, पेन्स आ रही हैं। Pains, P A N E S, pains की बात कर रहा हूँ, दर्दों वाली पेन की बात नहीं कर रहा। So on the top you will see file, data and help. Help के अंदर आप क्लिक करेंगे तो आप अपडेट भी कर सकते हैं, लैंग्वेज भी चूज कर सकते हैं, डिफरेंट लैंग्वेजेस भी हैं, परफॉर्मेंस भी कर सकते हैं कि आपने किस तरीके से अपनी मशीन की परफॉर्मेंस करनी है। ट्रेनिंग के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके पास बेसिकली डिफरेंट किस्म के लर्निंग मटेरियल्स ओपन हो जाएंगे। तो आप अपने सॉफ्टवेयर के अंदर से ट्रेनिंग मटेरियल्स यहाँ से ओपन कर सकते हैं। फिर कम्युनिटी है आपके पास, फिर उसके बाद अबाउट tableau public है और यहाँ से आपको वर्जन्स पता चल जाएंगे। मेरे पास जो इस वक्त है वो 2024 का वर्जन है, which is two twen-, uh, 2024 one point two four point zero something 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 यहाँ पे अवेलेबल है and you can view that version here. ठीक है, तो मेरे पास ये वाला वर्जन जो है इसे मैं यूज़ कर रहा हूँ and this is how you can also check on your own versions. मैं इसको यहाँ से बंद करता हूँ। बंद करने के बाद लेफ्ट साइड पे हमारे क्या है उसे देखते हैं। लेफ्ट साइड के ऊपर हमारे पास कनेक्ट है। कनेक्ट के बाद माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का डेटा हम लेके आ सकते हैं, टेक्स्ट फाइल का ले सा-, लेके आ सकते हैं, जेसॉन का लेके आ सकते हैं, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस से, पीडीएफ फाइल से, स्पेशल फाइल से, स्टैटिस्टिकल फाइल से एंड देन सर्वर से भी डेटा लेके आ सकते हैं। There are many servers out there. यहाँ पे मोर पे क्लिक करके आप गूगल ड्राइव से डेटा लेके आ सकते हैं, इंस्टॉल्ड कनेक्टर अपने public डेटाबेस से लेके आ सकते हैं and then there are many connections as well. तो लेफ्ट साइड पे हमारे पास ये चीज़ आती है। फिर राइट साइड पे चलते हैं तो राइट साइड पे देखें तो हमारे पास ओपन फ्रॉम tableau public, यहाँ से हमारी ये वाली tableau public की जो, अ, वेबसाइट है वहाँ से हमें ये लिंक करना स्टार्ट कर देगा कि आप यहाँ पे अपना साइन इन बना लें, जो मैंने, अ, पिछले लेक्चर्स के अंदर आपको बताया था। अगर आपका साइन इन होगा तो आप वहाँ से भी अपलोड कर सकते हैं अपना डेटा डायरेक्टली कनेक्ट करने के बाद। फिर हाउ टू वीडियोस पे आप क्लिक करेंगे तो अगेन आपके पास राइट पे यहाँ पे ये बताता है कि किस तरीके से आप कोई भी काम कर सकते हैं। फिर विज ऑफ द डे आती है, जिसने भी किसी ने विजुअलाइजेशन बनाई होती है tableau के ऊपर, तो आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, then you can actually see that viz of the day. जैसे हमारे पास ये वाली आई है, ये जिसने भी बनाई है उनका नाम और उनकी विज ऑफ द डे यहाँ पे दिखाई जाती है, क्योंकि public का मतलब ये है कि जितना भी आप काम करेंगे you can also share that with other people as well. And then We have other things on the right side, which is viz of the day here, and then resources, blogs, sample data sets and current status. यहीं से आप सैंपल डेटा सेट पे क्लिक, क्लिक करके भी यहाँ पे डेटा लेके आ सकते हैं जो हमने ऑलरेडी देख लिया हुआ है। So this is how you can actually click on different kind of data set. मैं यहाँ पे अब अगर डेटा को अपलोड करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे एक्सेल पे क्लिक करूंगा, यहाँ से अपनी शीट लेके आऊंगा जो मैंने पिछले लेक्चर में आपको बता दी है, ओपन कर लूंगा। And this is how you can open any kind of data set. अब हम इसी डेटा सेट को फर्दर एक्सप्लोर करेंगे अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। छोटी-छोटी लेक्चर्स के अंदर आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। अगर आप एग्री करते हैं तो लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें इस वीडियो को, सब्सक्राइब भी करते हैं। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि tableau के अंदर डेटा किस तरीके से इंपोर्ट किया जाता है। पहली बात यह है कि आपके पास डेटा होगा तो आप उसकी कोई विजुअलाइजेशन बना सकेंगे। अगर आपके पास डेटा ही नहीं है तो भाई क्या करेंगे, सोचें ज़रा, सोचो सोचो, सोच लिया तो अपना डेटा भी आप लेके आ सकते हैं। लेकिन जब आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे हमारे लेक्चर्स के ऊपर तो मैं आपको ऑनलाइन डेटा से किस तरीके से आप काम कर सकेंगे वो बताऊं, बताऊंगा। और इस लेक्चर के अंदर हम tableau की वेबसाइट से सैंपल डेटा उठाएंगे और फिर उस पर काम करेंगे। Let's jump into it. Screen आपके सामने, आपने क्या करना है, tableau public की जो वेबसाइट आपको बताई हुई है वहीं पे आपने चले जाना, public dot tableau dot com slash app discover के अंदर, और यहाँ पे लर्न पे आपने क्लिक करना है, फिर सैंपल डेटा पे आपने क्लिक करना है। जैसे आप सैंपल डेटा पे क्लिक करेंगे, you have these sample data available there. Super store sales का डेटा है, फिर द 2014 इन इंक्लूड 5000 डेटा है, ठीक है, ये एक कंपनी का या मैगजीन का डेटा हो गया, एम्प्लॉयमेंट डेटा है, and then you have entertainment data. कोई भी आप यहाँ से डेटा आप जो है वो उठा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से एयरबीएनबी लिस्टिंग का डेटा या university advancement donation and giving का डेटा उठा लेता हूँ, या UK university research excellence framework rating का डेटा उठा लेता हूँ, EDX ऑर्गेनाइजेशन का, EDX ऑर्ग का एकेडमिक ईयर 2012 से 13 का डेटा उठा लेता हूँ, या अमेरिकन यूनिवर्सिटी डेटा। तो मैं अमेरिकन यूनिवर्सिटी डेटा के ऊपर क्लिक करता हूँ और ये डेटा मेरे पास डाउनलोड हो गया। यहाँ पे I P E D S underscore data Excel की शीट के अंदर ये डाउनलोड के फोल्डर के अंदर चला गया, and you can see that here. ये मेरे पास एक्सेल की शीट के अंदर डेटा आ चुका है। अब इस डेटा को मैं क्या करूंगा, इसको कॉपी करूंगा या कट करूंगा। डॉक्यूमेंट्स में ऑलरेडी जब हमने tableau को इंस्टॉल किया हमारे पास एक फोल्डर बन गया जिसका नाम है माई tableau रेपोजिटरी। मैं आपको जूम इन करके यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये इस तरीके से हमारे पास फोल्डर बन गया। इसके अंदर मैं ओपन करता हूँ इसको। ओपन करने के बाद हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास काफ़ी कुछ आ रहा है, ठीक है। सो हम यहाँ पे माई tableau रेपोजिटरी भी है और यहाँ पे हमारे पास अगर हम tableau को ओपन करें तो आपको यहाँ पे मैं दिखाऊंगा, ये tableau को ओपन किया, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे आप क्लिक करेंगे तो माई tableau डेटा रेपोजिटरी के अंदर डेटा सोर्सेज हैं। तो आपने क्या करना है, इसको डेटा सोर्सेज के अंदर पेस्ट कर देना है। तो मैंने इस एक्सेल की शीट को डेटा सोर्सेज के अंदर पेस्ट कर दिया। In this way it will be easier for me to upload the data. जैसे मैंने इसको वहां पे किया तो ये मेरे पास tableau के अंदर आ गया। मैं आपको tableau दोबारा से ओपन करके दिखाता हूँ।
And then we will see कि ये डेटा किस तरीके से आया। ये मेरे पास tableau public पड़ा हुआ है, मैं डबल क्लिक करता हूँ, ये मेरे पास tableau डेस्कटॉप public का वर्जन जो है वो ओपन हो गया। मैंने यहाँ पे एक्सेल की शीट जो है वहाँ से डेटा लेना है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये मेरे पास डेटा रिसोर्सेज के अंदर आ गया। Otherwise you can also find it out anywhere where you have your folder. मैं यहाँ पे क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ और जैसे मैंने इसे ओपन किया and now you will see कि जैसे मैं डेटा को ओपन करूँगा तो मेरे पास डेटा कुछ इस तरीके से आ जाएगा। डेटा है, डेफिनेशंस हैं, नोट्स हैं और वेरिएबल्स हैं and there are many other things according to the data. और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ऐसे मैं क्लिक करूँगा तो मेरे पास डेटा के डिफरेंट किस्म के कनेक्शन जो हैं वो यहाँ पे बिल्ड हो गए हैं। And now you can see कि मेरे पास ये डेटा यहाँ पे अवेलेबल है। अब हम क्या कर सकते हैं, there are many other things which we have to do when we do this kind of data analysis. ठीक है, सो पहली चीज़ ये है कि ये शीट्स हमारे पास अवेलेबल हैं। शीट्स इसी तरीके से जैसे आपके पास कोई भी डेटा आप अपलोड करते हैं तो वो डेटा यहाँ पे अवेलेबल होता है। डेटा सोर्सेज पे क्लिक करेंगे तो ये आपके पास डेटा अवेलेबल होगा। यूज़ डेटा इंटरप्रेटर, तो यहाँ पे आपके पास माइट बी अवेलेबल। आपके पास डेटा इंटरप्रेटर जो है वो आपकी क्या करेगा, clean your Microsoft Excel workbook, ये ऑटोमेटिकली उसका डेटा लेगा और then it will work on that. तो डेटा की डेफिनेशन क्या क्या है, हमारे पास कौन कौन सा डेटा है, सो ऑन एंड सो फोर्थ, सारी की सारी चीज़ें यहाँ पे आ गई हैं। So this is how you can actually upload your data in Tableau. अब हमने ये अपलोड तो कर लिया, अब अगला कौन सा स्टेप है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताता हूँ। ठीक हो गया, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। मैं जानबूझ के छोटे छोटे वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप अच्छे से डाइजेस्ट कर सकें छोटे छोटे टॉपिक्स को। क्या ख्याल है, लाइक तो बनता है ना ये वाला, दैट्स गुड। पिछले लेक्चर के अंदर मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से एक्सेल की फाइल से आप डेटा लेके आते हैं। अब एक्सेल की फाइल से आगे डेटा को व्यू कैसे करना है वो बताऊं, की ख्याल है, दस दें। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ, तुम सीख भी रहे हो ना, पक्की बात है, that's good. Let's jump into the screen. यहाँ पे मैं tableau को बंद करता हूँ और शुरू से आपको दिखाता हूँ भाई डेटा हमने किस तरीके से लोड किया है। यहाँ पे डबल क्लिक करता हूँ और जैसे मैंने पहले भी आपको बताया था कि आपकी डॉक्यूमेंट्स के अंदर एक फोल्डर बना होगा माई tableau रेपोजिटरी, और डेटा रिसोर्सेज के अंदर यहाँ पे आप अपना डेटा रख सकते हैं। क्योंकि ये tableau public है, I will click on the left side here. मैं अगर इसको जूम इन करूं तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल से मैं डेटा लूंगा, इस पे क्लिक करूंगा, ओपन कर लूंगा, तो ये मेरे पास डेटा इस तरीके से ओपन हो गया। It's very simple, very very easy. ठीक है, और वो आपने सुना ही होगा ना, सेम सेम बट डिफरेंट, तो ये आप यही समझ लें कि tableau और एक्सेल सेम सेम एक ही तरह के लगते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, अगर मैं डेटा को व्यू करना चाहता हूँ तो मैं डेटा पे आऊँगा, इस जगह के ऊपर मैं क्लिक करूंगा, मैं इस पर क्लिक करता हूँ एंड यू विल सी कि मेरे पास कुछ विंडो ओपन हो जाएगी लाइक दिस। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डेटा कितना बड़ा है, पंद्रह, अ, पंद्रह सौ चौंतीस रोज हैं, 1534 रोज एंड 145 फील्ड्स, यानी कि आपके कॉलम्स जो हैं वो 145 हैं। अगर आप यहाँ से शिफ्ट दबा के स्क्रॉल करेंगे तो आपको लेफ्ट टू राइट आप चले जाएंगे। अच्छा खासा बड़ा डेटा है ये, ठीक है। और अगर आप ऊपर से नीचे आएंगे तो आप इस तरीके से स्क्रॉल कर सकते हैं एंड यू कैन सी के डेटा आपके पास अपीयर होता जाएगा। तो ये एक अच्छा खासा बड़ा डेटा सेट है अगर आप गौर करें। और अगर मैं जूम आउट करूं, हम इस डेटा सेट की अगर स्पेस देखें तो इट्स अराउंड, uh, 1.26 MB, यहाँ पे आ रही 1.26 MB। So this is the space of this data. यहाँ से हमने डेटा व्यू किया, यू कैन सी कि ये यूनिवर्सिटीज़ का डेटा सेट है। और अगर आपको डेटा सेट का नहीं पता कि कौन सा डेटा सेट हमने जो है वो लोड किया है, मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको बंद करता हूँ और दोबारा से अपने डेस्कटॉप पे जाता हूँ, इसको डबल क्लिक करता हूँ। डबल क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे राइट साइड के ऊपर जब हमारे पास कोई भी, अ, जो हमारा वर्जन ओपन हो जाएगा, सैम्पल डेटा सेट पे हम क्लिक करते हैं and then I will go back और यहाँ से सुपर स्टोर सेल्स का डेटा भी मैं डाउनलोड कर सकता हूँ। मैंने ये क्लिक किया, ये डेटा डाउनलोड हो गया। इट्स कदरे फास्टर। तो मैं डेटा उठाता हूँ डाउनलोड फोल्डर से, सैम्पल स्टोर का डेटा उठाता हूँ, कॉपी करता हूँ, डॉक्यूमेंट्स के अंदर यहाँ पे tableau रेपोजिटरी डेटा सोर्स के अंदर इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो मेरे पास सैंपल सुपर स्टोर का डेटा भी है which is also 3.2 MB। Let's see अब ये कितना बड़ा डेटा सेट है। मैं यहीं पे क्लिक करता हूँ, इस डेटा सेट को ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद आप देखेंगे it will take more time than the other data set. और यहाँ पे हमारे पास तीन शीट्स हैं, ऑर्डर्स की शीट है, पीपल की शीट है एंड रिटर्न्स की शीट है, ठीक है। सो वी हैव थ्री शीट्स हियर। मैं ऑर्डर्स की शीट को व्यू करता हूँ and then you will see कि हमारे पास यहाँ पे कैटेगरी, सिटी, 21 फील्ड्स हैं और 9994 हमारे पास रोज हैं। सो ये कदरे छोटा डेटा सेट है as compare to the other one. मैं यहाँ से पीपल की शीट को ओपन करता हूँ, देन यू विल सी कि हमारे पास डिफरेंट किस्म का पर्सन एंड रीजन यहाँ पे दो किस्म के डेटा सेट हैं, चार रोज हैं, दो फील्ड्स हैं। एंड देन वी हैव रिटर्न्स का डेटा सेट कि हमारे पास ऑर्डर आईडी क्या थी और रिटर्न क्या हुआ है, ठीक है। So here if I click on the order तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे पास ऑर्डर के अंदर कस्टमर की आईडी भी है and then we have order ID as well. तो एक ऑर्डर आईडी हमारे पास यहाँ पे मौजूद है और दूसरा हमारे पास सिटी भी यहाँ पे मौजूद है एंड कंट्री भी। Same thing goes in the people. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास पर्सन का नाम भी है एंड रीजन का नाम भी है और ये सिर्फ चार रोज है। और अगर आप यहाँ पे रिटर्न में देखें तो हमारे पास यहाँ पे सारा का सारा डेटा जो है वो मौजूद है, यानी कि ऑर्डर आईडी जो रिटर्न हुई या नहीं हुई, ये दोनों डेटा को कनेक्ट हम कर सकते हैं रिटर्न्स के और ऑर्डर के, ठीक है। पहली चीज़ तो ये जो मैंने आपको बतानी थी कि आप डेटा को कनेक्ट भी कर सकते हैं। सेकंड थिंग इज कि मैं tableau को ओपन करके उसके अंदर अपनी मर्जी का डेटा भी अपलोड कर सकता हूँ, कोई भी अपनी मर्जी का डेटा। जैसे मैं यहाँ पे इसको ओपन करता हूँ, ओपन करने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ, से फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिखता हूँ, अ, टाइटैनिक डेटा।
तो केगल पे जाके हम टाइटैनिक का डेटा जो है उसे डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली मैं डेटा पे क्लिक करके यहाँ से इसको मैं थोड़ा जूम इन जूम आउट कर लूँ क्योंकि it's too much zoomed, too much zoomed. Okay, I have to sign in. मुझे साइन इन करना पड़ेगा केगल पे, तो मैं यहाँ पे पहले साइन इन कर लेता हूँ क्योंकि ज़ाहिर बात है उस पर जो मेरा ईमेल है that is totally different, I don't want to share that email. So ये आपके सामने इस तरीके से मैंने साइन इन कर लिया। साइन इन करने के बाद we have data card down there और ये हमारे पास ट्रेन का डेटा जो है, मैं इसको राइट क्लिक करके या यहीं से मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। तो ये मेरे पास ट्रेन की सी एस वी फाइल आ गई। अब मैं क्या करूँगा, इस सी एस वी फाइल को डाउनलोड से उठाऊँगा, कॉपी करके डॉक्यूमेंट्स के अंदर माई tableau repository data source यहाँ पे पेस्ट करूँगा and then I will rename this as Titanic, ठीक है। और आप एक और काम भी कर सकते हैं, आप राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टीज़ देख सकते हैं कि ये डेटा सेट सी एस वी का है या कौन सा है। तो ये सी एस वी फाइल है और ये वी एस कोड के साथ मैं इसको यूजुअली ओपन करता हूँ, but it's fine. Now we can do what, we can actually import text file. Titanic को मैं क्लिक करूंगा और आप देखें कि टेक्स्ट फाइल ही कॉमा सेपरेटेड फाइल होती है। तो यहाँ पे हमारे पास आ रहा है टी एस वी यानी कि tab separated values, comma separated values and tab और कॉमा दोनों आ जाएंगी। तो हमारे पास ये, जैसे कि आप देख रहे हैं कि हमारे पास टाइटैनिक का डेटा है, मैंने इसे ओपन किया and now you will see कि हमारे पास डेटा सेट यहाँ पे आ चुका है। और जैसे मैंने इसको सी एस वी फाइल को ओपन किया तो पूरे का पूरा डेटा यहाँ पे नीचे भी ओपन हो गया। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पैसेंजर आईडी है, सर्वाइव्ड है, पी क्लास है, नेम है, सेक्स है, एज है, sibling spouse and so on and so forth है, ठीक है। सो हमारे पास इस तरीके से डेटा आ गया और यहाँ पे डेटा की टाइप आ रही है which we will consider in a minute. But आप यहाँ पे क्लिक करने के बाद डेटा को खुद से सेपरेट विंडो में भी व्यू कर सकते हैं एंड आप यहाँ पे डेटा की बेस पे चेक भी कर सकते हैं कि कौन सी रो को आपने लेके आना है, ठीक है। And this is how you can actually view the data, look into the data and then you can proceed with the data. यहाँ तक क्लियर हो गया किस तरीके से आप डेटा सेट को हैंडल करते हैं, सी एस वी फाइल कैसे लेके आते हैं, एक्सेल की कैसे लेके आते हैं, टी एस वी भी ले सकते हैं and there are many other files जो स्टेटिस्टिका या किसी अदर सॉफ्टवेयर में आपने लेके आए हैं उसको भी यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। गूगल शीट्स का डेटा डायरेक्टली आप कहाँ से लेके आएंगे, जो मैंने आपको दिखाया था, सर्वर से डायरेक्टली आप फैच कर सकते हैं। You can do a lot of other things. Like share subscribe करें because in the next video I am going to show you कि डेटा के टाइप्स आपने tableau के अंदर कैसे देखनी है। समझ गए? ओके।
tableau के इस लेक्चर में मैं आपको सिखाऊंगा कि डेटा टाइप्स आप किस तरीके से देखते हैं tableau के अंदर। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। तुम सीख रहे हो ना? पक्की बात है? चलें स्टार्ट करते हैं। ये स्क्रीन पे आप देखेंगे सबसे पहले आपने जाना है codanics डॉट कॉम के ऊपर, यहाँ पे क्लिक करना है, आपके पास इस तरीके से वेबसाइट ओपन हो जाएगी। बुक्स पे जाना है, बुक्स यहाँ पे शो हो रही होंगी, ABC of statistics for data science, इस पे आपने क्लिक करना है, आपके पास इस तरीके से ये बुक आ जाएगी। इस बुक के अंदर सबसे पहला काम जो आपने करना है वो मेजरमेंट वाले चैप्टर के अंदर जाना है, लेफ्ट साइड के ऊपर, और यहाँ से आपने इस चैप्टर को एक दफ़ा रीड आउट करना है। रीज़न क्या है इसको रीड आउट करने की, क्योंकि डेटा के काफ़ी टाइप्स हैं जो अभी मैं नहीं बता सकता। बेसिक टाइप्स काफ़ी होती हैं जिसमें कैटेगोरिकल, फिर न्यूमेरिकल, फिर आपके पास चार लेवल्स ऑफ मेजरमेंट होते हैं जिसके अंदर nominal scale, ordinal scale, interval scale and ratio scale होता है। इसकी बेस पे आप डिफरेंट किस्म के डेटा कलेक्शन के मेथड्स को यूज़ करते हैं। फिर आपके पास डेटा होता है quantitative data and qualitative data. फिर डेटा की डिफरेंट और भी टाइप्स होती हैं, प्राइमरी डेटा, सेकेंडरी डेटा हो गया। इसके अलावा आपके पास होता है जी different types of other data जिसमें categorical, numerical, discrete, continuous and different किस्म की डेटा टाइप्स हैं। तो ये चैप्टर नंबर थ्री जो है ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है इस लेक्चर के आगे चलने के लिए। ले जनाब, हमने पिछले लेक्चर के अंदर टाइटैनिक का डेटा जो है उसे लोड किया था। टाइटैनिक का डेटा आप कैगल से भी उठा सकते हैं या कहीं से भी आप उठा सकते हैं। जैसे मैंने पिछले लेक्चर के अंदर आपको बताया था कि कैगल पे जाने के बाद Titanic machine learning from disaster, इसके ऊपर जाने के बाद ये ट्रेन की सीएसवी फाइल जो है इसको मैंने डाउनलोड किया। और इस टाइटैनिक का लिंक अगर आपके पास मौजूद नहीं है तो आप यहाँ से इसे देख सकते हैं। मैं आपको भी दिखाता हूँ, ये है जी इसका लिंक कैगल डॉट कॉम, यहाँ पे ये वाला लिंक है, इसको आप टाइप करेंगे तो आपके पास सीएसवी फाइल आ जाएगी जो मैंने लोड की है। ओके राइट, अब इस एक डेटा सेट को लोड करने के बाद हम जब tableau के अंदर इंपोर्ट करते हैं, जैसे मैंने पिछले लेक्चर के अंदर आपको बताया कि किस तरीके से इंपोर्ट किया जाता है, नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे आपके पास डिफरेंट किस्म का डेटा शो हो रहा है। जैसे कि यहाँ पे देखें आपके पास आ रहा है हैशटैग, हैशटैग का मतलब होता है नंबर, हैशटैग यानी कि पाउंड साइन इसको बोला जाता है या हैशटैग बोल दें, इसका मतलब होता है नंबर। और ये जो एबीसी लिखी है इसका मतलब है कैटेगरी, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि डेटा जो आप, जैसे आप इस हैशटैग पे क्लिक करेंगे जहां पे लिखा हुआ है कि आपके पास ये डेटा की टाइप्स है, टाइप ऑफ द डेटा क्या है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो ये नंबर है, होल नंबर है कि डेसिमल। होल नंबर क्या होता है, ये बेसिकली इंटीजर को बोला जाता है, या आप इसको डिस्क्रीट नंबर बोल सकते हैं। अगर आप उस चैप्टर को पढ़ेंगे आपको समझ आ जाएगी। डेसिमल नंबर वो होता है जिसको हम क्या कहते हैं, कॉन्टिन्यूस नंबर। क्योंकि ये हमारे पास जो स्टार्ट है ये होल नंबर का है, तो इस वजह से हम इसको पैसेंजर आईडी को वो देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस लिखा हुआ है, तो ये एक होल नंबर है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो this is called string. String क्या होता है, जो एबीसी की फॉर्मेट में लिखी हो, और क्योंकि ये डेटा का नाम है पी क्लास और यहाँ पे आ, नहीं सॉरी नेम, और नेम जो है आपको पता है एबीसी के अंदर लिखा होता है, तो इस वजह से यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास नेम के अंदर ये इस तरीके से एबीसी है। और यही जो डेटा टाइप्स आपको लेफ्ट साइड पे नजर आ रही थी, सेम हर एक डेटा के यहाँ पे ऊपर भी लगी हुई हैं। यहाँ पे आप क्लिक करें और यहाँ पे आप इसको चूज कर सकते हैं।
आप इसकी डेटा टाइप को चेंज भी कर सकते हैं। तो जैसे हम Python के अंदर बहुत तगोदो के बाद इसको चेंज करते हैं या डिफरेंट लैंग्वेजेस के अंदर, यहाँ पे सिर्फ आपने क्लिक करना है, उसकी डेटा टाइप चेंज हो जाएगी। फॉर एग्जांपल ये है सर्वाइव्ड नंबर है, इसको मैं होल नंबर से कंटिन्यूस में करूंगा तो ये डेसिमल पॉइंट्स में आ जाएगा। And same here A B C से मैं इसको न्यूमेरिक में करूंगा, देन यू विल सी कि हमारे पास नल वैल्यू हो जाएगी, because we can not convert that into numeric, we have to use that as A B C. इसके अलावा और भी डेटा टाइप्स हैं इसके अंदर। बूलियन यानी कि ट्रू फॉल्स जब होगा, हम देखते हैं कि हमारे पास यहाँ पे ट्रू फॉल्स कोई वैल्यू है कि नहीं, and we can not see any true false value, तो हमारे पास डेटा कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है, राइट। तो ये एक तरीकाकार है किसी भी एक डेटा सेट को देखने का। अब टाइटैनिक का डेटा कुछ यहाँ पे जो है वो थोड़ा सा इनकम्प्लीट है, राइट, बिकॉज जो लोग टाइटैनिक के डेटा पे काम करते हैं उन्हें पता है कि ये डेटा पूरा नहीं है, इसके अंदर कुछ चीज़ मिसिंग है। अब हम क्या करेंगे, यहीं पे जाने के बाद मैं यहाँ पे इसका जो, अ, सी एस वी पे जाता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ Titanic data C S V GitHub. तो आप कहीं से भी नेट से भी लिख सकते हैं। ये मेरे पास गिटहब के अंदर ये टाइटैनिक की सी एस वी फाइल जो है ये पड़ी हुई है। मैं यहीं से इसे लोड करता हूँ। लोड करने के बाद ये टाइटैनिक सी एस वी आ गई। मैं डायरेक्टली यहीं से इसे पकड़ूंगा और यहाँ पे पेस्ट करके इसे रिप्लेस कर देता हूँ, just for the sake of, uh, completeness. इसको करने के बाद मैं यहाँ से न्यू डेटा सोर्स या रिफ्रेश डेटा सोर्स पे क्लिक करता हूँ, येस पे क्लिक करता हूँ, and then we have a whole bunch of data set in the same file. अब यहाँ पे आप डेटा पे क्लिक करने के बाद जैसे रिफ्रेश करेंगे तो पिछला डेटा जो है वो आप रिप्लेस भी कर सकते हैं और उसे मॉडिफाई भी कर सकते हैं। तो मैंने वही किया, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखें कि हमारे पास पैसेंजर आईडी है, सर्वाइव्ड है, क्लास है, and there are many other data types as well. और यहाँ पे जो मेन डेटा टाइप्स हैं आप देख सकते हैं कि एबीसी है या न्यूमेरिक है, एबीसी है या न्यूमेरिक है, क्योंकि हमारे पास कोई भी जगह पे ट्रू एंड फॉल्स नहीं लिखा हुआ यहाँ पे, ठीक है। So this is how you can actually look into the data set, और आप डेटा सेट के अंदर अच्छे तरीके से यहीं पे देख के इसकी सेंस लगा सकते हैं। अब ये हो गया जी डेटा सेट की टाइप, डेटा किस तरीके से होता है, न्यूमेरिकल एंड कैटेगोरिकल। अब हम अगली लेक्चर के अंदर देखेंगे कि किस तरीके से आप डेटा को किसी शीट में कन्वर्ट करते हैं, शीट्स क्या होती हैं इनसाइड आ tableau वर्कबुक या वर्कशीट। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, आपको tableau सिखा रहा हूँ, तुम सीख रहे हो ना। tableau के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि डेटा के ऊपर फिल्टर्स कैसे लगाने हैं और डेटा को सिलेक्ट कैसे करना है, and then we will move towards sheet. मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और tableau के इस, इस कोर्स के अंदर मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ, तुम सीख रहे हो ना, पक्की गल है। सी यू नाउ. अच्छा जी, यहाँ पे हम जा रहे हैं, ये हमारा टाइटैनिक का डेटा जो हमने अ, पहले ही लोड किया पिछले लेक्चर्स के अंदर। अब यहाँ पे आपके पास राइट साइड के ऊपर जब आप जाएंगे तो राइट साइड पे आपके पास एक बटन नज़र आ रहा होगा जिसका नाम है फिल्टर्स। ये, ये आपके पास फिल्टर्स का एक बटन है। आप इस फिल्टर्स के ऐड पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ऐड पे क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरीके से ऐड का बटन आएगा। मैं ऐड पे दोबारा क्लिक करता हूँ।
आपने जिस भी कॉलम का डेटा के ऊपर फिल्टर लगाना है वो आप कॉलम सेलेक्ट कर लेंगे। से फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूं कि एज पे क्लिक करूं, ओके करूं। अब यहां पे मेरे पास पूरी रेंज आ गई है। लोएस्ट एज हमारे पास है 0.42 और हाईएस्ट हमारे पास है 80, ठीक है। मैं चाहता हूं कि इसके अंदर नल वैल्यूज भी ऐड करूं। नल वैल्यूज का मतलब है कि कोई भी खाली वैल्यू, इसके अंदर कोई भी नल वैल्यू नहीं है, so there is nothing wrong there. अब मैं यहां से रेंज को सिलेक्ट कर सकता हूं। मैं चाहता हूं कि सिर्फ और सिर्फ 5 साल तक के बच्चे आए, तो मैं यहां पे मैक्सिमम जो है 5 कर दूंगा और मिनिमम मेरी वही रहेगी जो मिनिमम थी, ठीक है। रेंज ऑफ वैल्यूज से हम चेक कर लेते हैं। मैं जैसे इस पे ओके करूंगा तो ये मेरे पास एज की रेंज आ गई है, ठीक है। एक और फिल्टर मैं बना सकता हूं कि मैं सेम किसी एक तरीके से, फॉर एग्जांपल मैं इसी के ऊपर जाता हूं और एट लीस्ट भी बात कर सकते हैं कि मिनिमम कहां से स्टार्ट हो, एट मोस्ट का मतलब है हाईएस्ट कहां से हो। फिर स्पेशल वैल्यूज भी आप निकाल सकते हैं जो 5 पे तकसीम हो रही हैं, या कोई नल वैल्यूज हैं, नॉन नल वैल्यूज हैं, या ऑल वैल्यूज हैं। So this is how you can actually select the range. मैंने यहाँ पे 5 साल के बच्चों की रेंज सेलेक्ट कर ली, ठीक है। इसको ओके किया, ओके करने के बाद मैं दोबारा से इसे ओके करता हूँ, मैं जूम आउट करता हूँ। अब आप देखें कि मेरे पास यहाँ पे जो डेटा है वो सिर्फ और सिर्फ 43 यहाँ पे मुझे वैल्यूज दे रहा है, ठीक है। और अगर आप चेक करें तो हमारे पास एज के कॉलम के अंदर सिर्फ जो वैल्यूज आई हैं वो 5 तक की आई हैं। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मेरे पास जो वैल्यूज हैं ये 5 तक की हैं, ठीक है। 5 साल से ज़्यादा की वैल्यूज नहीं है यहाँ पे। So this is how you can put any filter. अब मैं ये भी चाहता हूँ इसके साथ साथ मैं जैसे इसको फिल्टर्स को एडिट करता हूँ, यहाँ पे मैं एक और फिल्टर ऐड करता हूँ। एक और फिल्टर ऐड करके मैं कहता हूँ कि इनमें बेस, इनमें से भी वो वाले जो ओके करने के बाद मैं यहाँ पे लिखता हूँ जो मेल बच्चे हैं उनको सिलेक्ट करो। तो जैसे मैं इनको सिलेक्ट करता हूँ, मैं जूम आउट करता हूँ, यहाँ पे देखें कि 43 में से भी 22 बच गई हैं। So these, this data is belong to only those kids which who are, uh, with male gender, ठीक है। अब क्या कर सकते हैं, यहाँ पे ये फिल्टर मैंने 2 लगा दिए। अब इस तरीके से आप मल्टीपल फिल्टर्स भी यूज कर सकते हैं। फिर फिल्टर्स को आप रिमूव भी कर सकते हैं। मैं यहाँ से फिल्टर्स को रिमूव करूंगा, दूसरे को भी रिमूव करूंगा, and now I can select okay. तो मेरे पास टोटल जो रोज हैं वो यहाँ पे इनका पूरे का पूरा डेटा जो है मेरे पास आ गया है, ठीक है। And this is how you can actually look into the data set और इसके फिल्टर्स को आप देख सकते हैं। इसके अलावा मैं यहाँ पे एक और डेटा फिल्टर ऐड करता हूँ। ऐड वाले बटन पे मैं क्लिक करता हूँ, सर्वाइव्ड के कॉलम पे जाता हूँ, सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हैं या तो वैल्यू 0 है या 1 है, ठीक है। So we have to select 0 और 1। फॉर एग्जाम्पल मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ और मैं यहाँ पे ले आता हूँ तो ये 1 वैल्यू मेरे पास सिलेक्ट हो गई है। मैं इसको ओके करता हूँ तो ये मेरे पास डेटा सिर्फ उन लोगों का है जो लोग टाइटैनिक के हादसे के बाद सर्वाइव किए थे, ठीक है। So if you look into survived column मेरे पास सिर्फ और सिर्फ 1 की वैल्यू आ रही है। इसका दूसरा तरीकाकार क्या है, आप यहां से असेंडिंग से डिसेंडिंग भी इसको ऑर्डर कर सकते हैं। और यहाँ पे अगर मैं फॉर एग्जांपल कहूँ कि मेरे पास वो वाले लोग जिन्होंने, जिनकी एज ज़्यादा है जो बचे हैं, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आप देखें कि मेरे पास हाईएस्ट एज जो बचे हैं वो 63 से स्टार्ट हो रही है। तो ये डिसेंडिंग और असेंडिंग ऑर्डर के अंदर आप यहाँ पे क्लिक करके उसको चेंज कर सकते हैं डेटा को। यहाँ पे सिबलिंग स्पाउस आप करने हो तो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, पेरेंट चिल्ड्रन देखने हो तो वो, टिकट का डेटा देखना हो तो वो भी। So you can do whatever you want to do based on this, these things, ठीक है। अब यहाँ पे अगर मैं सेटिंग पे क्लिक करूंगा, I can also do some kind of hidden settings here. मैं यहाँ पे जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ something like this. You can do whatever you want to do here, ठीक है। और इसका एक और काम है, मैं यहाँ से अगर इसको मैं क्लिक करूंगा तो ये कोलैप्स हो जाएगा, which you can actually expand again by clicking here, ठीक है। सो ये कुछ फंक्शनैलिटीज हैं जब आप डेटा के, डेटा के ऊपर काम कर रहे होते हैं। एडिट के बटन पे जाके मैं इसको दोबारा से रिमूव कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ। And on the left side you have this new union button, और अगर आप इस पर क्लिक करते हैं then you can actually make a union of different data set as well, जो, अ, आप पे डिपेंड करता है अगर आप करना चाहते हैं। अगर आपके पास यहाँ पे दो डेटा सेट्स अवेलेबल हैं, और दो डेटा सेट आप कैसे लेके आएंगे, डेटा में जाके आप यहाँ पे डुप्लीकेट डेटा सोर्स भी ऐड कर सकते हैं, या एक्सपोर्ट डेटा टू सीएसवी भी कर सकते हैं, या आप कुछ और भी कर सकते हैं, join null values, whatever you want to do you can do that, और नया डेटा सोर्स भी लेके आ सकते हैं। लर्न मोर पे क्लिक करेंगे तो आप चेक कर सकेंगे किस तरीके से आप डेटा को ज्वाइन कर सकते हैं, डिफरेंट किस्म की टेक्निक्स जो एसक्यूएल के अंदर यूज होती हैं वो आप लेके आ सकते हैं। For now I am not going that much in details. यहां तक आपको समझ आ गई होगी कि किस तरीके से आप डेटा को फिल्टर्स के अंदर लेके आते हैं। डेटा के फिल्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि आपने कभी-कभार डेटा का एनालिसिस इस तरीके से करना होता है जो आपको फिल्टर्स की मद में डेटा का रिजल्ट देता है। अब वो कैसे करना होता है वो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में बताने वाला हूँ। समझते गई होगे। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और तुम सीख भी रहे हो। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। See you in the next video. Tableau use ही इसी वजह से होता है कि आप data visualization कमाल की टका के डैशबोर्ड्स बना सकें, और इस लेक्चर के अंदर हम वही सीखने वाले हैं कि किस तरीके से आप data visualization करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और तुम सीख भी रहे हो। That's good. Let's jump into the screen. अब यहाँ पे आप देखें कि हमने अपने डेटा को एक्सप्लोर किया, अच्छे तरीके से डेटा को देखा। अब यहाँ पे अगर आप बॉटम पे आएंगे, यहाँ पे डेटा सोर्स आपके पास आ रहा है। इसका मतलब है जितने किस्म के आपके पास डेटा सेट्स अवेलेबल हैं जो आपने लोड किए हों वो यहाँ पे क्लिक करने से आ जाएंगे। फिर आपके पास शीट आ रही है, फिर आपके पास यहाँ पे प्लस का साइन आ रहा है जो कहता है न्यू वर्कशीट बनाएं, फिर आपके पास न्यू डैशबोर्ड का साइन है, फिर आपके पास न्यू स्टोरी का साइन है। सो अब हमने क्या करना है, शीट का मतलब ये है कि जितने भी आपने प्लॉट्स बनाने हैं वो सेपरेट शीट के अंदर होंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं इस शीट पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने इस शीट पे क्लिक किया, you will see this kind of dashboard there या this kind of sheet there.
अब हमारे पास इस शीट के अंदर बहुत ज़्यादा चीज़ें अवेलेबल है, मैं बारी बारी सबको समझाऊंगा। पहले लेफ्ट साइड के ऊपर देखते हैं। अगर आप लेफ्ट साइड के ऊपर देखें तो हमारे पास यहाँ पे डेटा लिखा हुआ है, एनालिटिक्स लिखा हुआ है, एंड देन हमारे पास टेबल है। फॉर एग्जाम्पल ये सारे का सारा टेबल हमें क्या बता रहा है, ये सारे कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं जो ऊपर हैं, और ये हमारे पास है न्यूमेरिक कॉलम्स, यानी कि हमारे पास जो न्यूमेरिक कॉलम होंगे वो हमेशा नीचे होंगे, ये कैटेगोरिकल कॉलम्स हैं। फिर अगर एनालिटिक्स पे हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास constant line, average line, median with quartile and there are many other things which we can do in, um, in आपका dashboard है उसके अंदर। फिर मॉडल अगर आपने लगाना है एवरेज का, ट्रेंड लाइन का, फॉरकास्ट करना है, क्लस्टर करना है, रेफरेंस लाइन बनानी है, whatever you want to do you can click on the analytics and you can do that. लेकिन डेटा पे हमारा पहला काम है। फिर यहाँ से आप फिल्टर भी कर सकते हैं कि आपके डायमेंशन हो, मेजर हो, कमेंट हो, whatever you want to filter, आप यहाँ पे वो डेटा सेट लेके आ सकते हैं जब आपके पास, हाँ, सौ या सैकड़ों की तादाद के अंदर कॉलम्स होंगे। व्यू डेटा करना है, you can also click here, तो आपके पास डेटा व्यू भी हो जाएगा ऑन, ऑन द गो। यहाँ पे आप देखें आपके पास डेटा व्यू होके आ गया, ठीक है। लेकिन मैं इसको बंद करता हूँ और यहाँ से आप क्लिक करके आप देख सकते हैं create calculated fields, parameters, group by folder भी आप कर सकते हैं, you can do many other things as well. ये तो होगी पहली चीज़। फिर आपके पास क्या आ रहा है, यहाँ पे आ रहे हैं पेजेस, यहाँ पे आप डिफरेंट किस्म के पेजेस बना सकते हैं, ये आपके फिल्टर्स हो गए। And then you have marks here, ये किस तरीके से कैसे यूज होंगे वो विल सी दैट। जो मेजर चीज़ है आपके पास वो है कॉलम्स एंड रोज। क्यों? क्योंकि जब भी आपने कोई प्लॉट बनाना होता है उसके एक्स एक्सिस होते हैं, वाई एक्सिस होते हैं, और उसी हिसाब के आपको कॉलम एंड रोज को रखना पड़ता है। और यही चीज़ यहाँ पे है, आप किसी भी फील्ड यानी कि किसी भी आपके वेरिएबल्स को उठाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे ड्रैग करेंगे, फिर इसी तरीके से किसी और को उठाएंगे वो यहाँ पे ड्रैग करेंगे, सो तीसरे को उठाएंगे वो यहाँ पे ड्रैग करेंगे। So whatever you are going to do by dragging these variables categorical and numerical, आपके चार्ट्स बनते जाएंगे, ठीक है। और फिर यहाँ से आप सेलेक्ट और ड्रैग क्या करेंगे, आप यहाँ से कोई भी एक, अ, कॉलम टाइप देखेंगे, अ, सॉरी प्लॉट टाइप देखेंगे और उसकी बेस पे आपका प्लॉट बन जाएगा। जस्ट क्लिक एंड ड्रैग की बेस पे बहुत ही आसान चुटकियों के अंदर बनेगा इस तरीके से। सो लेट्स सी कि हमारे पास ये प्लॉट कैसे बनते हैं और इसको हम समझते हैं कि किस तरीके से हमारे पास ये प्लॉट आने वाले हैं। सबसे पहला काम मैं क्या करने वाला हूँ, मैं यहाँ से एज को उठाता हूँ और यहाँ पे मैंने इसको फिट कर दिया और ये मेरे पास एज का ऑटोमेटिकली एक प्लॉट बन गया रोज़ की बेस पे। फिर मैं क्या करता हूँ, फेयर को उठाता हूँ और फेयर को मैं कॉलम की बेस में रख देता हूँ। And now you can see कि हमारे पास जो प्लॉट है वो कुछ इस तरीके से हमारे पास आ रहा है एंड वी डोंट नो कि हमें ये प्लॉट चाहिए भी या नहीं चाहिए, ठीक है। So for that reason we can see कि हमें दो या दो से ज़्यादा क्या चाहिए होती हैं, कॉलम्स चाहिए होते हैं। तो मैं यहाँ से इसको करता हूँ रिमूव और मैं एज को उठा के यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। And now you can see कि हमारे पास कुछ इस तरीके से बन गया। अगर आप देखें हमारे पास यहाँ पे कलर और बाकी चीज़ों की भी वैल्यूज आ रही हैं, बट अगर आप गौर करें तो ये हमारे पास एक कॉन्टिन्यूस वेरिएबल है। मेजर इसकी क्या है, सम है, एवरेज है, काउंट है, डिस्टिंक्ट है। Whatever you want to do you have to click on that. For example मैं एवरेज पे क्लिक करता हूँ तो ये मेरे पास एज की एवरेज आ गई है। And I can go again, मैं आपको दोबारा से दिखाता हूँ कि यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं एज को प्लॉट करता हूँ। ये मैंने एज रखी, यहाँ पे एज आ गई। जैसे ही मैं यहाँ से बार प्लॉट को सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है, और यहाँ से मैं सेक्स को भी इसी के ऊपर रख देता हूँ। नाउ यू कैन से कि हमारे पास यहाँ पे दो चीज़ें आ गई हैं, एक एज है, मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, यहाँ पे आप देखें ये फीमेल की एज और दूसरी एज सेपरेट हो गई है, तो ये हमारे पास दो बार प्लॉट्स यहाँ पे बन के आ गए हैं, ठीक है। But we can, what we can do, we can actually play in another way. मैं यहीं से सेक्स को उठाता हूँ और कॉलम के अंदर पेस्ट कर देता हूँ। Now you have two columns, ठीक है, दो कॉलम्स आपके बन गए हैं और दो बार प्लॉट्स आपके सामने कुछ इस तरीके से शो हो गए हैं, ठीक है। And this is how you can play. अब यहाँ से मैं कलर सेलेक्ट करता हूँ, कोई भी कलर आप दे सकते हैं इनको भी, लेकिन we can also do other things as well. मैं यहाँ पे सेक्स की बजाय अब क्या करता हूँ, अ, हम्म, यहाँ से कैबन, कैबन ने पी क्लास को उठा लेते हैं। जैसे मैंने पी क्लास को रखा, आपकी डेटा की टाइप चेंज हो गई है। And now we have to click और ड्रैग द प्लॉट टाइप। यहाँ से मैंने अब ये वाला प्लॉट टाइप सेलेक्ट किया, मैं ये भी कर सकता हूँ। और आप देखें कि जैसे मैं प्लॉट टाइप सेलेक्ट कर रहा हूँ, मेरा प्लॉट डिफरेंट किस्म का बन रहा है। लेकिन इसके लिए आपको नॉलेज होना चाहिए कि कौन सा प्लॉट आपने कब बनाना है। For, for, for now you can see कि हमारे पास लेफ्ट साइड पे वैल्यूज़ हैं, जो हमारे पास किस चीज़ की वैल्यू है, we should know about that, जो हमने कोई भी एक मेजर्ड वेरिएबल वहाँ पे रखा था। मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ कि हमारे पास यहाँ पे है जी सेक्स, मेल एंड फीमेल आ गया। मैं अब उठाता हूँ यहाँ से फेयर को और मैं रोज़ में यहाँ पे रख देता हूँ। यू विल सी कि ये रोज़ है, रोज़ का मतलब है जो इस तरीके से डेटा जा रहा है कॉलम्स के अंदर, और जो कॉलम्स हैं वो ऊपर से नीचे आ रहा है। So that's why we have to look into it. अब सेक्स और फेयर का यहाँ पे क्या आ गया, सम आया, ठीक है, फेयर का सम आया। आप फेयर के सम को चेंज भी कर सकते हैं इनटू एवरेज, तो ये एवरेज हो गया। अब आपको पता है कि ये एवरेज फेयर है। अगर मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करूं, यू विल सी कि ये एवरेज फेयर है, ठीक है। और एवरेज फेयर के साथ साथ आप एक और काम भी कर सकते हैं, आप यहाँ पे मेल और फीमेल को भी सिलेक्ट कर सकते हैं सेपरेटली, ठीक है। कीप ओनली मेल हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। अगर आपने मेल और फीमेल दोनों को रखना है then you can also do that. आप यहाँ से इसकी विड्थ भी चेंज कर सकते हैं and you can do a lot of other things, ठीक है। मैं आपको दोबारा से एक और चीज़ दिखाता हूँ, मैं इसको रिमूव करता हूँ। सेक्स हमारे पास आ गया और सेक्स के अंदर हमारे पास फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे करता हूँ जी कैबन, कैबन एक्स पे कर लिया, ठीक है। एंड नाउ बल्कि नहीं, ये हमारे पास कैटेगोरिकल वैल्यू है, हम यहाँ पे करते हैं एम्बार्क्ड, कि जहाँ जहाँ से लोग एम्बार्क किए थे और उनकी उम्रें क्या थी। ये उनकी उम्रें हैं, सी क्यू एंड एस, ये तीन एरियाज हैं जहाँ से ये एम्बार्क किए थे। तो ये हमेशा हमें सम बता रहा होता है, हम इसको एवरेज पे ले जाते हैं and now you can see कि ये एवरेज है हमारे पास, ठीक है। और अब आप यहाँ पे फिल्टर डायरेक्टली भी लगा सकते हैं, आप रेंज भी सिलेक्ट कर सकते हैं कि हमने सिर्फ वही वैल्यू लेनी है जो हमने स्टार्ट में किया था। आप यहाँ पे अपना कर्सर ला के इन बार्स को थोड़ा सा चौड़ा भी कर सकते हैं for the beautification, something like this. अब चेक करें, और अब लेकिन थोड़ा सा काम ये हो गया कि आपकी बार कुछ ज़्यादा ही साइड पे हो गई है। So this is how you can actually play with this. अब मैं क्या करूँगा, इनको सेक्स की बेस पे कलर करने की कोशिश करता हूँ एंड लेट्स सी कि हमारे पास क्या डेटा आता है, और मैं ये वाला प्लॉट बनाने की कोशिश करता हूँ। And here you can see कि हमारे पास जो सेक्स की बेस पे डेटा आया है वो सिर्फ और सिर्फ मेल का क्यों आ रहा है। लेट्स सी, एडिट फिल्टर्स, यहाँ पे फीमेल्स को मैं सिलेक्ट करता हूँ एंड हियर यू गो। तो मेल का अलहदा आ गया डेटा, फीमेल का अलहदा आ गया। And now I can actually drag this plot like this, और ये मेरे पास कुछ इस तरीके से प्लॉट एक बन गया, ठीक है। बहुत ही आसान है और आप देख सकते हैं कि हमारे पास जितना चाहेंगे आप वैसा प्लॉट बनेगा। और ये मैं थोड़ा सा इसको कर रहा हूँ, वो ज़्यादा, अ, प्रिसीजन के साथ हो रहा है open. So this is how you can play with the plot. और आप यहाँ पे इसका नाम भी चेंज कर सकते हैं, you can do a lot of other things as well, ठीक है। और डिटेल्स भी इसकी आप यहाँ पे लिख सकते हैं। You can actually label text के अंदर क्या है, फॉन्ट क्या रखना है आपने, ठीक है। फॉन्ट फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे रखता हूँ बारह, बारह के बाद मैं थोड़ा सा जूम इन करके दिखाता हूँ। tableau नोटबुक की बजाय मैं यहाँ पे टाइम्स न्यू रोमन इसको सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे बारह को सिलेक्ट करता हूँ, एंटर कर दिया एंड यू विल सी कि यहाँ पे फॉन्ट्स आप चेंज हो रहे हैं। मैं इसको अगर चौदह करता हूँ, enter, and now you will see कि we have different font, font not font. All का मैंने कर दिया एक ही दफ़ा, और शो मार्क लेबल्स, और यहाँ पे क्लिक करने से आपके जो लेबल्स हैं वो ऊपर बार्स के भी शो हो रहे हैं। And this is how your plot will look like, ठीक है। सो आप देख सकते हैं कि आपके प्लॉट के फॉन्ट वगैरह सारे आप चेंज कर सकते हैं। फिर यही नहीं, आप कीप एंड एक्सक्लूड भी कर सकते हैं, किसी भी एक कॉलम को रख भी सकते हैं, निकाल भी सकते हैं। तो ये प्रॉपर आपके पास एक इमेज जो है वो बन गई है। आप अपनी मर्जी का प्लॉट भी बना सकते हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया, स्टैक बार पार्ट प्लॉट बनाना है, लाइन प्लॉट बनाना है, whatever you want to create. लेकिन उसके लिए आपको एंड्रयू अबेला की गाइड देखनी पड़ेगी। एंड्रयू अबेला की गाइड क्या कहती है, अगर आप यहाँ पे लिखेंगे Andrew Abela guide for plotting, तो यहाँ पे आपके पास कोई भी एक एंड्रयू बेला की जो गाइड है उसे आप ओपन कर लें। यहाँ पे यह बताता है कि चार किस्म के आप प्लॉट की टाइप्स बना सकते हैं, डिपेंड करता है कि आपके पास डेटा किस किस्म का है। अगर आपने डिस्ट्रीब्यूशन देखनी है तो ये किस्म के प्लॉट बनेंगे, अगर आपने कुछ और किस्म की चीज़ें देखनी है तो आप डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स बनाएंगे। तो इस एंड्रिया बेला की गाइड को गूगल पे ज़रूर सर्च करें और इसकी बेस पे आपको जब पता चलेगा कि एक्स एक्सिस पे क्या रखना है, वाई पे क्या रखना है, and then you can utilize the power of plotting. ठीक हो गया जी, यहाँ तक क्लियर हो गया। इसके अलावा बहुत ज़्यादा प्लॉट्स आप बना सकते हैं और इंशाल्लाह हम आने वाले दिनों के अंदर वो प्लॉट्स बना के देखेंगे। एक शीट हमने बनाई, एक प्लॉट बनाया, एंड ये डिफरेंट कॉलम्स की बेस पे आप और भी इसके अंदर चेंजेस ला सकते हैं। और मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और तुम सीख भी रहे हो, प्रैक्टिस भी करते जाएं। See you in the next one. Like, share, subscribe और अपने दोस्तों के साथ भी इस कोर्स को शेयर करें। कर दें। Tableau के इस लेक्चर के अंदर हम स्कैटर प्लॉट या बबल चार्ट या हम पॉइंट प्लॉट बना के देखने वाले हैं। इन तीनों के सेम ही नाम होते हैं, बेसिकली इसको स्कैटर प्लॉट ही बोला जाता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। वो तुम सीख रहे हो ना, पक्की बात है। चलें जंप इन करते हैं। हमने पिछले लेक्चर के अंदर ये एक बार प्लॉट बनाया था और बार प्लॉट को बनाने के बाद हमारे पास यहाँ पे एक ऑप्शन आ रही थी कि हम इस शीट को नाम भी दे सकते हैं। तो मैं इस शीट पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और इस शीट को मैं नाम दे देता हूँ ज़ीरो वन अंडरस्कोर बार प्लॉट। ठीक है, तो इसको मैंने ज़ीरो वन बार प्लॉट का नाम दे दिया। अब मैं यहाँ पे आता हूँ तो वो कहता है न्यू वर्कशीट बनाओ, यहाँ पे आता हूँ वो कहता है न्यू डैशबोर्ड बनाओ, और यहाँ पे आता हूँ वो कहता है न्यू स्टोरी बनाओ। तो मैं पहले तो शीट एक और बना लेता हूँ, इसको नाम देते हैं स्कैटर अंडरस्कोर प्लॉट। और मेरी आदत है मैं जानबूझ के अंडरस्कोर लिखता हूँ, प्रोग्रामिंग वाले लोगों की आदतें होती हैं, सो बेयर विद मी। अच्छा जी, स्कैटर प्लॉट तब बनता है जब दो कॉन्टिन्यूस वैल्यूज आपके पास हों। कॉन्टिन्यूस का मतलब दोनों न्यूमेरिक हों, तो हमें स्कैटर प्लॉट सिर्फ और सिर्फ एक्स और वाई एक्सिस पे दोनों न्यूमेरिक वैल्यूज का बनाना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक फेयर ले लेंगे कॉलम्स के अंदर और एक हम एज ले लेंगे कॉलम के अंदर। ठीक है, फेयर और एज जब हमने ले लिया तो इसका स्कैटर प्लॉट तो बना ही नहीं है। क्यों नहीं बना? क्योंकि इन दोनों का सम हमारे पास आ रहा है। तो हमने इस पर क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ऑप्शन आएगी dimension, attribute, average, sum, median, count, there are many other things. ठीक है, डिस्क्रीट, कॉन्टिन्यूस, व्हाटएवर। तो हमने डायमेंशन पे क्लिक करना है और सम एज के भी डायमेंशन पे हमने क्लिक कर देना है। जैसे हम डायमेंशन पे क्लिक करेंगे तो हमारे पास कुछ इस तरीके से एक प्लॉट सा आ जाएगा, which is not good by the way. तो हमने क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है, तो ये हमारे पास एक स्कैटर प्लॉट शो कर देगा। यहाँ पे ये वाला जो प्लॉट है, बेसिकली स्कैटर प्लॉट ये यहाँ पे आ रहा है। ठीक है, फॉर स्कैटर प्लॉट ट्राई जीरो और मोर डायमेंशन यहाँ पे लिखा हुआ है, या टू टू फोर मेजर्स। ठीक है, सो हमारे पास ये डायमेंशन हमने सेलेक्ट की थी। अगर हम यहाँ पे डायमेंशन की बजाय कोई और चीज़ हम सेलेक्ट कर लेते हैं, for example sum, measure, count, median, minimum, maximum percentile, standard deviation, variance etcetera, तब क्या होता? ये हम एट्रीब्यूट सेलेक्ट करते हैं तो तब क्या होता है? So you have to select dimension, क्योंकि हम हर पॉइंट का डेटा चाहिए, तो इस तरीके से आपके पास ये डेटा सेट आ जाएगा। और जैसे आप किसी भी प्लॉट पे होवर करते हैं ना, तो मज़े की चीज़ है वो आपको खुद बताता है कि किस चीज़ को आपने प्लॉट में लेके आना है। यहाँ पे वो कह रहा है कि आपने क्या करना है, डायमेंशंस एंड मेजर्स को लेके आना है, ठीक है, टू टू फोर, सिर्फ इससे ज़्यादा नहीं बना सकेगा, और यहाँ पे वन टू टू, फिर इस तरीके से हर प्लॉट की अपनी टाइप है। तो हमने यहाँ पे स्कैटर प्लॉट को इस वजह से ले लिया है। अब आगे हमने क्या करना है, लेट्स सी, मैं यहाँ पे कलर पे आता हूँ। कलर पे आने के बाद हम मल्टीपल कलर्स भी सिलेक्ट कर सकते हैं अपनी ओपेसिटी के अगेंस्ट, या हम कुछ और भी कर सकते हैं डिफरेंट तरीके से। और उसका तरीकाकार क्या होता है, मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ मेल और फीमेल को और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देता हूँ, तो ये मेल और फीमेल का सेपरेट प्लॉट बन गया। मैं यहाँ पे अगर पेस्ट करता हूँ तो मेल और फीमेल कुछ इस तरीके से डायमेंशन में आ गए। अगर मैं फेयर को ऊपर ले जाता हूँ तब भी हमारे पास जो है वो एज नीचे है। अगर मैं एज को ऊपर ले जाता हूँ तो हमारे पास कुछ इस तरीके से प्लॉट बन जाएगा। एंड यू कैन सी कि हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट किस्म की प्लॉटिंग हो रही है। मेल का अलहदा डेटा आ गया, फीमेल का अलहदा आ गया। आप एज को एक्स एक्सिस पे और फेयर को वाई एक्सिस पे भी लेके जा सकते हैं, तो आपके डेटा की टाइप जो है वो कुछ इस तरीके से चेंज हो जाएगी। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि किस तरीके से आप लेके आ सकते हैं चीज़ों को। And now you can do a lot of other things. Fit width आप करेंगे तो आपका डेटा विड्थ पे आ जाएगा, फिट हाइट करेंगे तो हाइट पे आ जाएगा, इंटायर व्यू पे करेंगे तो इंटायर व्यू पे आ जाएगा। तो मैंने स्टैंडर्ड पे यहाँ पे क्लिक किया हुआ है and that's why it's working fine. अब थोड़ा सा एक्सप्लोर करते हैं कि ये चीज़ें हम किस तरीके से लेके चल रहे हैं। यहाँ पे आप देखें कि फेयर के डेटा को जब हम गौर से देख रहे हैं तो हमारे पास कुछ इस तरीके से टिक मार्क्स इसके आ रहे हैं। And this is how this data looks like, जो प्लॉट के अंदर मौजूद है कि हमारे पास फीमेल का डेटा सारे का सारा, and this is how it looks like. तो हम डेटा को भी व्यू कर सकते हैं डायरेक्टली फ्रॉम हियर। और इसी तरीके से हम जो, अ, फीमेल का डेटा है, मेल का डेटा है, उसे भी व्यू कर सकते हैं। अब चीज़ ये है कि मैं चाहता हूँ हमारे पास जो डेटा यहाँ पे फाइनली प्लॉट हो वो बेसिकली कलर्स के साथ हो। उसके लिए हमने क्या करना है, we can do different kind of things. मैं यहाँ से इसको कलर को सिलेक्ट करता हूँ एंड लेट्स सी हम क्या कर सकते हैं। और नॉट फ्रॉम हियर, इफेक्ट भी नहीं, ओपेसिटी यहाँ से चेंज हो सकती है ऑब्वियसली, यहाँ से कलर्स की ओपेसिटी चेंज हो गई, यहाँ से हम कलर्स को ही चेंज कर सकते हैं। ठीक है, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। तो ये मैंने कलर्स को चेंज किया, यहाँ पे देखें आपके पास कलर्स चेंज हो रहे हैं। अब इसकी शेप भी चेंज हो गई, हमने हॉलो बनाया था, मैं ये वाला सेलेक्ट करता हूँ तो इस तरीके से आ जाएंगे, चौरस करता हूँ तो चौरस, तो कोन इस तरीके से, triangle upward downward, right angle left angle, तो इस तरीके से हमारे पास चीज़ें प्लॉट हो जाएंगी। ठीक है, तो मैंने ये शेप कर लिया। सो, इसके अलावा डिटेल के ऊपर अगर हम क्लिक करेंगे, लेट्स सी, नॉट ओपनिंग, यहाँ से लेबल्स आ जाएंगे। साइज़ पे हम क्लिक करते हैं तो ये साइज़ आ जाएगा इस पॉइंट का। तो जैसे आप इसको ऊपर लेके जा रहे हैं, and now you can do one thing, आप ओपेसिटी थोड़ी सी रिमूव कर दें and this will look fantastic. So ये आपके अंदर आर्टिस्टिक वे में कितना आप आगे जा सकते हैं आप इस तरीके से देख सकते हैं, ठीक है। And this is how you can actually look into the data set. अब और क्या था, लेट मी सी। अच्छा जी, फिल्टर, यस, अगर आप चाहें तो यहाँ से फिल्टर भी कर सकते हैं। There are many other things. So so ये हमारे पास मेल और फीमेल का एक प्लॉट हमारे पास बन गया हुआ है। नाउ द थिंग इज कि हमारे पास यहाँ पे अगर मैं आता हूँ, अगेन वही चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पे ये इस तरीके से हमारे पास प्लॉट आ रहा है, डायमेंशनैलिटी भी और मेजर्स भी, टू टू फोर मेजर्स का ये प्लॉट हमारे पास आ रहा है। And I want to do something crazy जो मैं कर नहीं पा रहा। शेप, चलें आप देखें तो करके कि किस तरीके से आप ये दोनों प्लॉट्स को एक ही प्लॉट में कर लें और जो फीमेल का जो कलर है वो डिफरेंट हो जाए और मेल का कलर डिफरेंट हो जाए। How can we do that? तो प्लीज़ इसको करके एक दफ़ा देखिएगा। नेक्स्ट लेक्चर में मैं भी कोशिश करता हूँ। ऑब्वियसली ये काइंड ऑफ असाइनमेंट आपके लिए, जो बंदा कर लेगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, and then in the next lecture मैं भी इसको एक्सप्लेन करता हूँ। ऑब्वियसली इस तरह की चीज़ें दिमाग में आ जाएँ तो इनको क्लियर करने के जाना ज़रूरी है। सो, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। और तुम सीख रहे हो ना, पक्की बात है। Okay, that's good, see you in the next one. Like share subscribe जरूर कर दिया करें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अमार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और तुम सीख रहे हो ना, पक्की बात है। ओके, दैट्स गुड। इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे स्कैटर प्लॉट के अंदर डिफरेंट कलर्स कैसे यूज़ करने हैं, जो पिछले लेक्चर में हमारा मिसिंग पॉइंट था, इस लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं और साथ में बबल चार्ट भी देखने वाले हैं। बहुत आसान तरीका है, बहुत अच्छी ट्रिक हाथ लगी और आपको बताने वाला हूँ। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे अगर आप गौर करें, हमने पिछले लेक्चर के अंदर ये वाला एक प्लॉट बनाया था। अब हम क्या करेंगे, हम एक और नया प्लॉट ऐड करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको पता है कि यहाँ पे क्लिक करने से नया प्लॉट ऐड हो जाएगा। इसको मैं नाम देता हूँ ज़ीरो थ्री। इसको हम स्कैटर प्लॉट, बल्कि डायनामिक स्कैटर प्लॉट बोल देते हैं।
Dynamic scatter plot, dynamic scatter plot मैंने बोला। अब हम क्या करेंगे, ऑब्वियसली एज हम यहाँ पे ले आते हैं और फेयर ले आते हैं यहाँ पे, इन दोनों को हम कह देंगे डायमेंशंस, जैसे हमने पिछले में किया था। यहाँ से हम स्कैटर प्लॉट को चूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे भी हमारे पास दो दफ़ा फेयर ही आ गया, एज को लेके आना है, डायमेंशंस। तो ये हमारे पास स्कैटर प्लॉट आ गया। अब इतना आसान काम है ना, आपने जो भी पैरामीटर यहाँ पे चेंज करना है वो उठा के यहाँ पे आप ड्रैग करेंगे। मैंने करना है मेल और फीमेल को, यहाँ पे मैं कलर पे रखता हूँ इन्हें। अब देखें जो कलर्स हैं वो चेंज हो चुके हैं, मेल के सेपरेट हो गए, फीमेल के सेपरेट हो गए हैं। और यही काम आप कलर्स में जाके उनकी ओपेसिटी जो है वो थोड़ी सी कम कर सकते हैं। शेप को आप ये वाला कर दें और यहाँ से आप साइज़ को थोड़ा सा बढ़ा दें, ये साइज़ थोड़े से बढ़ गए, ठीक है। और आपके पास जो कलर्स हैं उनकी ओपेसिटी थोड़ी सी और मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। And this is how you can see कि आपके पास दो किस्म के जो है वो स्कैटर प्लॉट आपके सामने हाजिर है। दो किस्म से मुराद यह है कि मेल का सेपरेट है, फीमेल का सेपरेट है। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप फेयर को ऊपर ले जाएं, एज को नीचे ले आएं, and this is how it will look like. So this is one of the tips. Second ये है कि आप चाहते हैं कि जितना जिसने किराया ज़्यादा दिया है उसके हिसाब से उसका बबल बन जाए। तो मैं फेयर को उठाऊंगा यहाँ से, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ, मैं फेयर को यहाँ से उठाऊंगा, साइज़ के ऊपर मैं ड्रैग कर दूंगा, एंड नाउ बूम, आपके पास जिन लोगों ने ज़्यादा किराया दिया है उनका जो बबल साइज़ है वो ज़्यादा है। और अगर मैं एज को यहाँ ले जाऊँ, फेयर को नीचे ले आऊँ, नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे जिन लोगों ने किराया दिया है वो तकरीबन 500 पाउंड के करीब है या डॉलर के करीब है। And here you will see the less किराया। आप क्या कर सकते हैं, एज को अगर ड्रैग करें आप तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि जिनकी एज ज़्यादा है वो उनका बबल बड़े वाला बन रहा है। और आप साइज़ को थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं डायमेंशन के अंदर, यानी कि मिनिमम छोटे का छोटा ही रहेगा, जो बड़े वाला है वो ज़्यादा थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। कलर्स को हम थोड़ा सा और भी इस तरीके से लाइटन कर देते हैं। So this is how you can actually create a dynamic scatter plot. और इस तरह का स्कैटर प्लॉट जो है वो आपको अच्छे तरीके से हेल्प आउट भी करता है। अब ये दो कॉलम्स तो हमने रख दिए, ठीक है। फिर आप चाहते हैं कि जो शेप्स हैं वो भी चेंज हों, तो हमारे पास एक हो गया कलर का पैरामीटर विच इज सेक्स, और हमारे पास जो एज का सम है, बल्कि इसको मैं डायमेंशन करता हूँ, हमारे पास एज एंड फेयर है, और जो हमारे पास यहाँ पे सर्वाइव्ड का कॉलम है इसको हम उठा के शेप के अंदर ले जाते हैं। तो यहाँ पे दो शेप्स बन गई हैं। दो शेप कौन-कौन सी बनी है मैं आपको दिखाता हूँ। और ये हमारे पास एक शेप है, ठीक है, मेल की, और ये हमारे पास शेप है फीमेल की। तो आप देख सकते हैं कि नहीं, सॉरी, ये शेप है हमारे पास जो है वो सर्वाइव्ड की, ये वाली है जो, अ, जो सर्वाइव नहीं की है। And this is how you can actually, this is an attribute, आप डिफरेंट शेप्स को असाइन कर सकते हैं, ठीक है। एंड लेट्स सी कि अगर हम इन शेप्स को भी खुद से मैनेज कर सकें या नहीं। मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ, नॉट दिस वन, यहाँ से करते हैं डायमेंशन, इसको मैं कर देता हूँ सर्वाइव्ड को, एंड शेप के अंदर जाके ज़ीरो की शेप जो हम कर देते हैं फिल्ड शेप ये वाली, और जो वन की है वो ये वाली। तो मैं इसको ओके करता हूँ। नाउ यू कैन सी कि आपके पास दो किस्म की शेप्स आ गई हैं, ठीक है। और अगर आप कलर के पैरामीटर को यहाँ से रिमूव करना चाहते हैं, you can actually do like this. तो आपके पास इस तरीके से शेप्स आ गई हैं। कलर आप कोई भी एक ही रख दें या ये ब्लैक वाला रख दें, साइज़ जो है वो आप छोटा और कर दें, तो आपका ये प्रोफेशनल किस्म का एक प्लॉट बन जाएगा कि कहाँ पे मेल हैं कहाँ पे फीमेल्स हैं। So this is how you can work on Tableau, ठीक है। एंड आप प्लॉट को अच्छे तरीके से देख भी सकते हैं, जूम इन भी कर सकते हैं, सेलेक्ट भी कर सकते हैं, and you can actually work little bit better than normal Excel plots. यहाँ तक क्लियर हो गया जो आपको। तो ये एक किस्म का स्कैटर प्लॉट है जो आपको हेल्प आउट करता है। अब इस तरह के डायनामिक स्कैटर प्लॉट्स और अदर प्लॉट्स एडवांस लेवल पे मैं आपको और भी बताने वाला हूँ। ऑब्वियसली हम ऑटोमेटिकली इंटरमीडिएट लेवल तक पहुँच गए tableau के अंदर। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, आपको tableau सिखा रहा हूँ। सीख रहे हो ना? सीख रहे हो तो अच्छी बात है। See you in the next one. Like, share and subscribe this video and the course, and also share this with other ones. अस्सलाम वालेकुम। tableau के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि फ्लिप कैसे करते हैं, अगर कोई प्लॉट बनाया उसे हॉरिजॉन्टली कैसे करना है या वर्टिकली कैसे करना है। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। आप सीख रहे हैं ना? Let's jump into the screen. यहाँ पे हमने एक प्लॉट बनाया था पिछले लेक्चर के अंदर, और मुझे जैसे ही मैं इसको प्लॉट को फ्लिप करना चाह रहा था तो मैं इसको ऊपर ले जाता था एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अंदर, तो ये चार्ट फ्लिप हो जाता था, समथिंग लाइक दिस, यानी कि मैं इस तरीके से करता था, ठीक है। And there is another way in Tableau which you can use to do the flipping in chart, and that's this button here. अगर आप यहाँ पे एनालिसिस के थोड़ा सा नीचे जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे तो आपका चार्ट ऑटोमेटिकली फ्लिप हो रहा है। एंड दिस, दिस वे आपके एक्स एक्सिस वाई एक्सिस हो जाएंगे एंड वाई एक्सिस एक्स एक्सिस हो जाएंगे। This is how you can flip the chart, right? This is how it easy is. Is, is easy, आसान है, आसान है, बहुत आसान है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।
टाइटैनिक के डेटा सेट पे हमने छोटे छोटे tableau के साथ प्लॉट्स तो बहुत बना लिए, अब किसी बड़े डेटा सेट पे काम करते हैं ना, क्या ख्याल है आपका? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। और तुम सीख रहे हो ना, पक्की बात है। Let's jump into it. यहाँ पे स्क्रीन में आप देख सकते हैं हमने पिछले लेक्चर के अंदर ये प्लॉट बनाया था और इसको कलर भी किया था और हमने फ्लिप चार्ट करके भी देखा था, like this and this. Now we have to use a big data या थोड़ा सा बड़ा डेटा, क्योंकि टाइटैनिक का डेटा बिल्कुल छोटा सा आठ सौ इक्यानवे रोज हैं इसकी और बारह फील्ड्स हैं इसके अंदर, विच इज़ नॉट इनफ। ठीक है, नॉट इनफ का मतलब है कि which is not really a big data set. तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाके डेटा पे क्लिक करके न्यू डेटा सोर्स में लेके जाएंगे। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का जो हमारे पास डेटा है, आई पी ई डी एस का डेटा, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इसे ओपन करेंगे और ये हमारे पास कुछ डेटा इस तरीके से ओपन हो जाएगा। जैसे हमारे पास ये डेटा आता है, हम यहाँ पे क्लिक करके इसे व्यू कर सकते हैं। तो ये पूरा डेटा सेट है, it's one of the biggest data sets I would say. एक सौ पैंतालीस फील्ड हैं और पंद्रह सौ चौंतीस रोज़ हैं, यानी कि ये एक, अ, डबल डायमेंशन या ट्रिपल डायमेंशन का डेटा है एज कंपेयर टू टाइटैनिक, यानी कि थोड़ा सा बड़ा डेटा है। और ये यूएस यूनिवर्सिटीज़ का डेटा है, कंट्री नेम में control of institution and some other data sets are there. ठीक है, तो इसके ऊपर ये डेटा सेट की सारी की सारी चीज़ें इसके अंदर मौजूद हैं। दैट्स गुड। और इस डेटा सेट की एक खासियत ये भी है कि अगर डेफिनेशन पे क्लिक करें तो आपके पास, अ, हर एक की डेटा की डेफिनेशन आ जाएगी कि किस कॉलम का क्या मतलब है। नोट्स ऑन डेटा, ये हमें बताता है कि डेटा कहाँ से डाउनलोड हुआ है और किस तरीके से इस डेटा सेट का पूरे का पूरा वेरिएबल है। उन्होंने ये भी कहा है कि ये डेटा सेट बहुत ही क्लीन नहीं है, आपसे रिक्वेस्ट है कि ये इस डेटा सेट पे खुद इंस्पेक्शन करें और इस पे कोई स्ट्रेटेजिक डिसीजंस ना बनाएं। ठीक है, अब इसके बाद जो हमारे पास है वेरिएबल्स आ जाते हैं, तो यहाँ पे क्लिक करके मैं सारे वेरिएबल्स देख लेता हूँ कि किस वेरिएबल का क्या मतलब है। तो ये सारे वेरिएबल्स यानी कि जितने भी कॉलम्स हैं सभी की प्रॉपर्टीज़ बताई गई हैं, राइट। एंड देन अब हम क्या करेंगे, जब भी किसी डेटा को हमने देखना होता है तो हम इस तरीके से इसे ओपन तो कर लेते हैं ऑब्वियसली, जैसे हमने पहले किया था, लेकिन जैसे मैं कोई शीट बनाता हूँ, यहाँ पे मैं एक शीट ऐड करता हूँ, यहाँ पे आप देखेंगे कि इस डेटा सेट को हम शो नहीं करवा पा रहे। यहाँ पे अगर मैं ऊपर ले जाऊँ आपको टाइटैनिक पे क्लिक करता हूँ तो वो डेटा शो होता है, लेकिन आई पी ई डी एस का, आई पिड्स का डेटा जो है वो यहाँ पे नहीं आता। उसकी मेन रीज़न क्या है? मेन रीज़न ये है कि जब आप डेटा सोर्सेज पे जाते हैं, आपने अपना डेटा सोर्स जो है वो भी कनेक्ट नहीं किया। कनेक्ट कैसे करना है, आप डेटा को यहाँ से उठाएंगे, उठा के ड्रैग करेंगे यहाँ पे। ये मैंने ड्रैग किया and now you can see कि tableau के अंदर हमारा डेटा जो है वो आ चुका है। And you can do the same thing, आप न्यूमेरिक और दूसरे कॉलम्स यहाँ से देख सकते हैं। I am not going into details कि किस तरीके से देख रहे हैं, जैसे मैंने पहले बताया था आपको, आप वैसे ही ये सारे के सारे जो कॉलम्स हैं वो देख सकते हैं। सेकेंडली, अब आप अगर शीट पे जाएंगे, शीट नंबर फोर पे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका डेटा टाइटैनिक का भी कनेक्टेड है, I P D आईपैड्स का भी डेटा यहाँ पे कनेक्टेड है। सो, मेरे लिए ये दोनों डेटा सेट इंपॉर्टेंट है because we are creating plots based on this. अब यहाँ पे अगर आप देखें तो आपके पास यहाँ पे जियोग्राफिकल डेटा भी है। अब इस पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये बेसिकली आपका जियोग्राफिकल डेटा है और ये इस तरीके से जियो डेटा कंट्री के नाम से आता है, फिफ्थ स्टेट कोड के नाम से आता है। तो कोई भी डेटा जिसका जिप कोड होगा, स्टेट कोड होगा या कंट्री का नाम होगा, that will look like this. अब इसके बाद हमारे पास आईडी नंबर और बाकी सारा कॉलम है। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेट एब्रीविएशन भी है, जिप कोड भी है, and there are many other things. तो ये सारे न्यूमेरिक वेरिएबल हैं। हमारे पास इतना बड़ा डेटा सेट आ गया कि now we can work on the big data set. और इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ। यहाँ पे अब हमारा पहला काम क्या है, मैं चाहता हूँ कि किसी भी एक, अ, रिलीजियस एफिलिएशन की बेस पे किसी U-, यूएस यूनिवर्सिटीज़ को देखा जाए, या मैं ये कहता हूँ कि नेम ऑफ द इंस्टीट्यूशन, अगर मैं यहाँ पे इसको रोज़ में लेके आऊँ तो आप देख सकते हैं कि फ-, अ, फिल्टर एंड देन ऐड, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास तेरह सौ तिरपन मेंबर्स हैं। मैं ऐड ऑल करता हूँ, ये तेरह सौ तिरपन यूनिवर्सिटीज सारी की सारी आ गई हैं। इसने क्यों कहा था कि फिल्टर करो, you can actually filter this data based on something, um, on any kind of location, ठीक है। तो मैंने ये कर दिया। अब इसके बाद हमारे पास जो न्यूमेरिक कॉलम है हम उसकी बेस पे देख सकते हैं कि हम इस डेटा को किस तरीके से प्लॉट करना चाहते हैं। ओके, तो हमारे पास एस्टिमेटेड अंडर ग्रेजुएट इनरोलमेंट कितनी है और फुल टाइम इनरोलमेंट एस्टिमेटेड कितनी है, and there are many other things, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ doctoral degree professional practice awarded. तो डॉक्टरल डिग्रीज कितने लोगों को दी गई हैं, रिसर्च या स्कॉलरशिप कितने लोगों को दिया गया, मैं यहाँ से उठाता हूँ, इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। And now you can see कि हमारे पास एक प्लॉट बन गया विच शोज अस के सारे के सारे डेटा सेट के अंदर हमारे पास डॉक्टरल डिग्रीज किस यूनिवर्सिटीज़ की ज़्यादा हैं, किसकी कम है, और बार प्लॉट हमें शो कर रहा है। ये तेरह सौ तिरपन यूनिवर्सिटीज़ का डेटा है। अब आपको पता है कि इतना बड़ा डेटा है, हमें कैसे पता चलेगा कि सबसे बड़ी कौन सी है, उससे छोटी कौन सी है यूनिवर्सिटी, उससे छोटी कौन सी है, सो ऑन एंड सो फोर्थ। इसके लिए आपके पास एक फंक्शन अवेलेबल है। वो फंक्शन ये है कि आप यहाँ से चलते जाएँ चलते जाएँ और जो बड़ी बार है उसको कह देंगे ये सबसे अच्छी है। ऐसा ही है? और नहीं भाई, ऐसे नहीं है। आप जूम आउट करेंगे, एक बटन दबाएँगे, यहाँ पे टॉप पे आपके सामने एक बटन आ रहा है सॉर्ट डिसेंडिंग ऑर्डर या असेंडिंग ऑर्डर। तो डिसेंडिंग ऑर्डर पे मैं जैसे क्लिक करता हूँ, now you will see the bars like this. सबसे ज्यादा यूनिवर्सिटी ऑफ फ्लोरिडा ने बेसिकली डॉक्टरल डिग्रीज जो हैं वो अवार्ड की हैं, बारह सौ बाईस। फिर नोवा साउदर्न यूनिवर्सिटी है, south eastern university and so on so forth. सबसे कम जो है वो नीचे को आती जाएँगी। And this is how you can actually filter the data based on number of degrees, ठीक है। ये सम है, सम टोटल है नंबर ऑफ डिग्रीज का। अगर आप एवरेज करें, ऑन एन एवरेज आपके पास ये वाली डिग्रीज हैं। तो इस तरीके से आप अपना डेटा जो है वो सेट कर सकते हैं। काउंट करना है तो इसका डिफरेंट होगा, काउंट एक ही होगा बेसिकली डॉक्टर डिग्री का, लेकिन सम को हम काउंट करेंगे यहाँ पे। So this is how you can actually look into the data set. अब आप कहते हैं कि हर किसी डेटा सेट को हम, अ, यहाँ पे किसी एक लेवल ऑफ इंस्टीट्यूशन की बेस पे कलर करके देखते हैं। सॉरी, कलर करना था तो मैं यहाँ पे इसको उठा के कलर के ऊपर ड्रैग करूँगा। सो लेवल ऑफ इंस्टीट्यूशन को अगर देखा जाए तो हमारे पास यहाँ पे ऑल है या फोर और मोर ईयर्स है, तो हमारे पास कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं आ रहा यहाँ पे, राइट। सो ये वाला पैरामीटर हमारे लिए ठीक नहीं है कलर्स के लिए। वी कैन, हाँ, रिलीजियस एफिलिएशन देख लेते हैं। तो बावन टोटल रिलीजन्स है, फिल्टर एंड देन ऐड। यहाँ से हम रिलीजन्स को ऐड कर लेते हैं। ऑब्वियसली हम यहाँ से देखेंगे कि कौन सा रिलीजन जो है उनका वो बेसिकली एप्लीकेबल है। और यहाँ पे अगर चेक करें, ऑब्वियसली ज़्यादातर हमारे पास बैप्टिस्ट आ गया, अफ्रीकन आ गया, and there are many other religions. मैं सिर्फ वो उठाता हूँ क्योंकि सारी बात है डेटा जो है वो एक क्रिश्चियन कंट्री का है basically. So that's how you can actually plot this. तो आपके पास African Baptist and United Methodists, ये जो है रिलीजियस वाइज आपके पास डेटा आ गया, religion wise. So you can now see the different colours based on this religion, और आप इस तरीके से कलर्स भी कर सकते हैं। And this is how you can also do this ascending and descending order. So it's totally up to you कि आप किस तरीके से बड़े डेटा सेट को लेके आते हैं। एंड इस तरीके से आप किसी भी एक बड़े डेटा सेट को कनेक्ट करके उस पर डिफरेंट किस्म के प्लॉट सेट बना सकते हैं। और ये डेटा हमने ऑनलाइन tableau के सैम्पल डेटा सेट्स में से कलेक्ट किया है। tableau कितनी किस्म का कितना बड़ा डेटा हैंडल कर सकता है, that's the question for today. Comment section में ज़रूर लिखिएगा और like share subscribe this video and the channel as well. इस कोर्स को दूसरों के साथ शेयर भी करें and hits thumbs up. Geographical maps आपने बहुत ज़्यादा देखे होंगे, स्पेशली ये कोविड नाइन्टीन के दिनों के अंदर। वो जियोग्राफिकल मैप्स जो डेटा को शो करते हैं लोकेलिटी की बेस पे या जियोग्राफिकल लोकेशन की बेस पे, वो चुटकियों में कैसे बनाए जाते हैं यूजिंग tableau, वही सिखाने वाला हूँ। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। वो तुम सीख रहे हो ना, यही चाहिए बस। Let's jump into it. Screen आपके सामने, हमने पिछले लेक्चर में ये बार प्लॉट बनाया था। मैं यहाँ पे एक नई शीट ऐड करता हूँ। अब इस दफ़ा यहाँ पे न्यू वर्कशीट ऐड की है, इसका नाम रख देता हूँ ज़ीरो फाइव और इसका नाम जो है हम रख देते हैं से फॉर एग्जांपल जियो प्लॉट, ठीक है।
मैं इसको जूम आउट करता हूँ और यहाँ पे आपके सामने ये डेटा मौजूद है। आपको जूम, अ, जो प्लॉट बनाने के लिए आपको ये वाला डेटा चाहिए होगा जिसके साथ जी आई एस का टैग लगा होता है, यानी कि ऐसा डेटा जिसके साथ ये वाला टैग हो, ये जो दुनिया सी बनी हुई है, ठीक है, ये वाली दुनिया सी, कंट्री नेम हो गया, अ, फिप स्टेट कोड हो गया, एंड देन स्टेट एब्रीवेशन हो गया, जिप कोड हो गया। इस तरीके से आप डेटा को लगा के उसको आप अच्छे तरीके से प्लॉट में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं कंट्री नेम्स को लेके आता हूँ और कंट्री नेम्स को उठा के रोज़ के अंदर मैं फिट करता हूँ। ये कंट्री नेम्स आ गए। अब जाहिर बात है डेटा को इस तरह के प्लॉट को बनाने के लिए हमें सिर्फ कंट्री नेम्स नहीं चाहिए, वी नीड समथिंग एल्स। और वो क्या है, मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आने के बाद मैं यहाँ पे एडमिशन टोटल जो है उन पे क्लिक कर लेता हूँ और एडमिशन टोटल्स को उठा के मैं इसको कॉलम्स के अंदर पेस्ट कर देता हूँ। अब आपके सामने ये बार प्लॉट तो बन गया था सिंपली इसी चीज़ का। आपने क्या करना है, अपनी राइट साइड पे जाना है। राइट साइड पे जाने के बाद आपने यहाँ पे क्लिक कर देना है। ये दो किस्म के ज्योग्राफिकल प्लॉट्स हैं, एक के अंदर आप सिंबल मैप ट्राई करते हैं और एक के अंदर आप मैप्स के साथ खेलते हैं, ठीक है। सो मैं एक जियो लोकेशन आपको चाहिए होती है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, it will take some time और कुछ इस तरीके से आपको प्लॉट बना के दे देगा। क्योंकि सारी यूनिवर्सिटीज़ का डेटा जो है वो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर है, इस वजह से सिर्फ और सिर्फ यूनाइटेड स्टेट्स का डेटा आपके सामने यहाँ पे स्क्रीन पे आता है और आप इस प्लॉट को देख भी सकते हैं, व्यू भी कर सकते हैं। And this is how you can also play with the plot. यहाँ से जूम इन जूम आउट भी कर सकते हैं and you can also do some kind of use these kind of tools. और आप हर एक लोकेलिटी की बेस पे भी देख सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं वाशिंगटन में देखना चाहता हूँ क्या स्टेटस है, so I can zoom directly into that. तो यहाँ पे इस तरीके से आप इस प्लॉट को देख सकते हैं और यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे न्यू यॉर्क लिखता हूँ, न्यू यॉर्क स्टेट आ जाएगी मेरे सामने। So you can actually create these kind of plots by clicking on that one. और यहाँ पे अगर आप क्लिक करें तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप पैन भी कर सकते हैं, समथिंग लाइक दिस, मतलब आपने पैन करना है राइट या लेफ्ट, तो आप वो भी कर सकते हैं। और यहाँ पे आप सिलेक्ट भी कर सकते हैं, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन है, रेडियल सिलेक्शन है, और इनके शॉर्टकट भी दिए हुए हैं। किस तरीके से शॉर्टकट दिए हैं अगर आप गौर करें, यहाँ पे जूम पे क्लिक करूंगा तो जूम हो जाएगा, इस पे क्लिक करूंगा तो पैन, और यहाँ पे मेरे पास शॉर्टकट इसका जो है एफ है और जूम का जी है, और फिर हमारे पास एच ए है, एस है, डी है। और इसी तरीके से रीसेट मैप हो जाएगा हमारे पास अगर मैं रीसेट करना चाहूँ, and this is how it looks like. लेकिन ये कोई इतना ख़ास जचा नहीं है, जमा नहीं है। रीज़न क्या है कि हमने एक कॉलम ऐड किया, रो ऐड कर दी है। What if we can actually click on this one on the other map, मैं इस पर क्लिक करता हूँ मैप पे, नाउ यू विल सी कि वो उस हिसाब से कलर होके आपके सामने आएगा डेटा जो आपके पास मौजूद है। तो ये लोकेलिटी की बेस पे आपके पास डिफरेंट किस्म का जो डेटा है वो आपके सामने आ गया है। मैं इसको दोबारा से क्लिक करता हूँ और आप ये चेक करें सम ऑफ एडमिशन हमारे पास आ रहा है। मैं एवरेज पे क्लिक करता हूँ, it will change and so on and so forth. आपके सामने ये सारी की सारी चीज़ें इस तरीके से मीन, मीडियन, मॉड और सम की बेस पे चेंज होती जाएंगी। You can also change the colour type. For example अगर मैं यहाँ पे एडिट कलर करके कोई और कलर चूज़ करना चाहता हूँ, यानी कि मैंने यहाँ से एक पूरी की पूरी क्या चीज़ सेलेक्ट करना होता है ऑटोमेटिक भी कर सकता हूँ और यहाँ से मैं कलर रेंज भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। मैं ऑरेंज को सिलेक्ट करता हूँ, usually people use orange, so you can see this kind of change here. ठीक है जी। सो इस तरीके से आपकी हर एक लोकेलिटी जो है वो कंट्री जो है वो यहाँ पे, अ, जो है उसका डेटा जो है वो आपने प्रिंट कर दिया है। इसके अलावा आप और डेटा को भी देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे कंट्री नेम है और इसकी बेस पे कुछ और डेटा भी अवेलेबल होगा आपके पास, तो स्टेट एब्रीविएशन की बेस पे भी आप कर सकते हैं, जिप कोड की बेस पे भी कर सकते हैं। मैं यहाँ पे जिप कोड लगाता हूँ and we can also play with the zip code as well. तो ये जिप कोड की बेस पे सेपरेट हो चुका है data. I mean you can play with this data set और आप इस तरीके से कोई भी प्लॉट बना सकते हैं। ये तो एक छोटा सा प्लॉट था। अब वर्ल्ड पॉपुलेशन का भी इसी तरीके से पूरे का पूरा प्लॉट बना सकते हैं, विच विल लुक अमेजिंग। नहीं यकीन आता तो वर्ल्ड पॉपुलेशन का डेटा उठाएं और उसके ऊपर प्लॉट बना के चेक करें। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दिया करें, because everything matters here. Tableau को यूज़ करके ना आप अपना भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं, जो इस एक लेक्चर के अंदर हम देखने वाले हैं। डेटा आपने डाउनलोड करना है, डेटा की सेंस आपने बनानी है और एट द एंड आपका प्रोजेक्ट रेडी होगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। और भाई सीख रहे हो ना, दैट्स गुड अगर आप सीख रहे हो। Let's jump into the screen. यहाँ पे आपने गूगल पे जाना है, यहाँ पे लिखना है गूगल डेटा सर्च, ठीक है। तो इस तरीके से गूगल डेटा सर्च की वेबसाइट ओपन होगी। इसके अंदर आपने लिखना है ग्लोबल पॉपुलेशन। ग्लोबल पॉपुलेशन लिखने के बाद यहाँ पे फ्री पे क्लिक कर देना है। पहली आपके पास वेबसाइट आएगी कैगल डॉट कॉम की, आप इसके ऊपर चले जाएंगे। तो जाहिर बात है आपको इसकी आईडी बनानी पड़ेगी, आप आईडी बना लीजिएगा इसकी, and then you can download the data by clicking here और यहाँ पे क्लिक करने से तो ये हमारे पास वर्ल्ड पॉपुलेशन का लाइव डेटा सेट हमारे पास मौजूद है। हमने इसको उठाना है और उसी डेटा रेपोजिटरी के अंदर सेव कर लेना जो हमारे पास पहले भी मौजूद है। तो मैं डाउनलोड से यहाँ पे कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इसको मैं पेस्ट करता हूँ और ये हमारे पास world population live data set आ चुका है। tableau में हमने जाना है, डेटा सोर्स पे हमने क्लिक करना है। डेटा सोर्स पे क्लिक करने के बाद हमने ऊपर डेटा पे जाना है। डेटा पे जाने के बाद new data source, text file है क्योंकि ये world population C S V file है, इसको मैं यहाँ से ओपन करता हूँ and it will be actually connected to our data set. तो यहाँ पे वर्ल्ड पॉपुलेशन का डेटा सेट ऑटोमेटिकली यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है, something like this. You can see कि हमारे पास नेम ऑफ द कंट्री है 2022, 20, 15, 2010, 2000 समथिंग समथिंग समथिंग, हमारे पास डेटा सेट आ गया। हम यहाँ पे एक नया शीट को ओपन करते हैं। इस शीट को मैं नाम दे देता हूँ जीरो सिक्स पॉपुलेशन डेटा। ये लिया हमने। अब हमने क्या करना है, बेसिकली जो हमारे पास नेम ऑफ द कंट्रीज हैं, it should be a location data set, geographical role है ये, और इसको हम कंट्री रीजन का नाम दे देते हैं। तो ये नेम आ गया हमारे पास and it will look like this. अब हमने क्या करना है, 2022 के डेटा सेट को यहाँ पे पेस्ट करना है और आप देख सकते हैं कि 2022 में सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किस कंट्री की है। यहाँ पे अगर मैं इसको जूम इन करूँ, चाइना की सबसे ज़्यादा, फिर इंडिया की, फिर United States, Indonesia and then Pakistan. Pakistan की इस वक्त जो पॉपुलेशन है वो तकरीबन कितनी है जनाब, 23 करोड़ के करीब है, ठीक है। और अब हम क्या करते हैं, ये बेसिकली हमारे पास सम आ रहा है, ठीक है, और द यूनिट माइट बी डिफरेंट। यहाँ पे आपको थाउजेंड्स नज़र आ रहा होगा बट इट्स टोटली डिफरेंट। अगर मैं इसको यहाँ से काउंट में ले जाऊँ so it will be like this, and अगर मैं इसको एवरेज में ले जाऊँ it will be like this. हम इसको सम में रखते हैं ईयर को, ठीक है जी। तो ये हमारे पास डेटा सेट आ गया। मैंने सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है, ये हमारे पास ग्लोबल पॉपुलेशन पूरी के पूरा एक डेटा सेट हमारे सामने प्लॉ-, प्लॉट बन के हमारे पास ग्लोबल पॉपुलेशन का आ चुका है। It will take some time obviously, ये एक अच्छी खासी प्रोसेसिंग के बाद ये प्लॉट बनता है। सो अगर आपके सामने ये टाइम ज़्यादा ले, you don't need to worry about that, ठीक है। Usually it takes more time. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चाइना है, फिर pakistan है, फिर इंडिया है, यहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा है और बाकी डिफरेंट किस्म की पॉपुलेशन। कलर्स पे क्लिक करने के बाद एडिट कलर्स पे जाएं और यहाँ से यूजुअली जो लोगों को कलर पसंद होता है, मैंने पहले भी आपको बताया था, ऑरेंज या रेड और गोल्ड, इसको अप्लाई कर दें तो आपके पूरे डेटा सेट पे पॉपुलेशन के स्केल के ऊपर ये अप्लाई हो जाएगा। And you can also click on this one और आपका डेटा सेट कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आपको भी पता है अगर हमने पैन करना है तो यहाँ पे एफ को दबाऊंगा मैं, एफ को दबाने के बाद I can pan like this, ठीक है। सो ये पूरे का पूरा हमारे पास एक ग्लोबल पॉपुलेशन का डेटा सेट बन गया और ये हमने सिर्फ और सिर्फ अभी 2022 का बनाया है, ठीक है। सो हम क्या कर सकते हैं, इसको रिमूव करके हम यहाँ से 2010 का भी बना सकते हैं, समथिंग लाइक दिस, ये 2010 का बन गया एंड इसके भी कलर्स आप अपनी मर्ज़ी से रख सकते हैं। मैं ग्रीन एंड गोल्ड करके देखता हूँ इस दफ़ा, and this is how it would look like, right जी। यहाँ से आप इसको शो को बंद करेंगे तो ये आपके सामने बेसिकली एक प्रॉपर, अ, जो है लीजेंड, लीजेंड भी आ रहा है। आप इसको भी फॉर्मेट कर सकते हैं, इसका नाम भी रख सकते हैं, whatever you want to do you can do with that. This is how you can actually plot a big plot, और आप इस प्लॉट को डिफरेंट सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे शेयर भी कर सकते हैं आफ्टर एक्सपोर्टिंग इट। एक्सपोर्ट कैसे करना है, like share subscribe this channel, और बड़ी ही अच्छी बात होगी अगर आप इसको अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करते हैं। टेक केयर। tableau तो हम सीख रहे हैं और साथ में प्लॉट्स भी बना रहे हैं, data visualization भी कर रहे हैं। अब हमने प्लॉट्स को सेव कैसे करना है? अस्सलाम वालेकुम, इस वीडियो में आपको सिखाने वाला हूँ कि tableau को किस तरीके से आपने सीखना है। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। वो आप सीख रहे हो ना, पक्की बात है। Let's jump into it. Screen पे आपके सामने ये प्लॉट हाजिर है। आपने क्या करना है, जैसे मैंने पहले भी बताया था, आपने tableau public पे जाना है, गूगल पे जाके यहाँ पे आपने गूगल पे जाना है। गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे आपने tableau public पे जाना है और tableau public पे जाने के बाद आपने यहाँ पे अपनी आईडी बना लेनी है और साइन इन कर लेना है। मैंने ऑलरेडी साइन इन कर लिया हुआ। जब आप साइन इन कर लेंगे, यहाँ पे आपने फाइल पे जाना है, save tableau, save to tableau public पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, आप यहाँ से अपनी पूरी की पूरी बुक को भी पब्लिश कर सकते हैं, whatever you want to do. और मैं यही काम करने वाला हूँ, बुक वन की बजाय मैं इसको लिखता हूँ टेस्ट बुक वन, ये करके मैं सेव कर देता हूँ। मैं जैसे इसको सेव करूंगा, ऑब्वियसली जब मैं कंट्रोल एस प्रेस करूंगा तो ये मुझे लॉगिन इन्फॉर्मेशन पूछेगा, जो मैंने ऑलरेडी लॉगिन कर लिया हुआ है। अगर आपने नहीं किया हुआ तो प्लीज़ डू इट, आप लॉगिन कर लें पहले। जैसे आप उसको लॉगिन कर लेंगे then you will actually, uh, be able to save this. जैसे आप सेव करेंगे ऑटोमेटिकली आपके पास ओपन हो जाएगा, because this is public notebook now and everybody can, anybody can actually reach this notebook. और आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास पूरे का पूरा एक प्लॉट आ चुका है public में, और हम इसे देख सकते हैं कि this is how it looks like. ये हमारे पास प्लॉट है। जैसे आपके पास ये प्लॉट public, पब्लिकली अवेलेबल हो जाएगा, something like this, what you can do, आप थोड़ा सा जूम इन करें। जूम इन करने के बाद ये एक बटन आ रहा है डाउनलोड का, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं, एडिट भी कर सकते हैं यहीं पे। जैसे मैं एडिट पे क्लिक करता हूँ, यू विल सी कि हमारे पास ये ऑनलाइन tableau public ओपन हो जाएगा वेबसाइट के ऊपर। और मैं वापस जाता हूँ यहाँ से। सेकंड हमारे पास है शेयर का बटन, जो मैंने आपको पहले भी दिखाया था कि आप शेयर पे क्लिक करेंगे, then you can actually share this with your, uh, with your peers, with your students, with your, uh, colleagues. तो ये क्या करेगा, बेसिकली आप वेबसाइट पे भी इसको एम्बेड कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं लोगों के साथ। फिर अगली चीज़ क्या है, आपने ये डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इमेज पे भी क्लिक कर सकते हैं, डेटा पे भी, क्रॉस टैब पे भी, पीडीएफ पे भी, पावर पॉइंट पे भी, tableau वर्कबुक पे भी और ऐप पे भी। मैं इमेज पे क्लिक करता हूँ। इमेज पे क्लिक करने के बाद ये मेरे पास पूरी की पूरी इमेज जो है वो डाउनलोड हो गई है पीएनजी के अंदर, और ये पीएनजी मेरे पास इस तरीके से यहाँ पे अवेलेबल है। Let me open this up.
मैं इसको वी एस कोड में ओपन कर लेता हूँ पीएनजी को, which is not happening of course, of course, of course. ये हमारे पास इस तरीके से ये पीएनजी ओपन हो गई है। सो आपके सामने कोई भी इमेज जो है वो उसको आपने डाउनलोड करना है, जितनी वो आपको शो हो रही होगी उतनी वो डाउनलोड होगी। से फॉर एग्जांपल मैं इसको थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, यहाँ पे इसको मैंने जूम आउट किया और ये जितने बॉक्स के अंदर ये तस्वीर आ रही है वो पूरा बॉक्स मेरे पास सेव होगा। Now I will go here, download image, it will again do that, और यहाँ से not in the app store भाई, वो बंद हो जा। यहाँ पे क्लिक करते हैं, इसको ओपन करते हैं हम, कौन सी ऐप थी, फोटो व्यूवर। अच्छा भाई मेरा फोटो व्यूवर ही नहीं चल रहा, चलो पेंट में ओपन कर लेते हैं। And this is how your image looks like. ठीक है जी, तो आप इस तरीके से इसको सेव कर सकते हैं, आप लीजेंड भी इसके साथ लेके आ सकते हैं, you can do whatever you want to do. Tableau public के अंदर कुछ थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं क्योंकि ये प्राइसी है अगर आप खुद से परचेज करते हैं। public आपको तकरीबन फ्री में अवेलेबल है, कुछ भी आपको करने की ज़रूरत नहीं है और इसी वजह से आपके जितने भी डैशबोर्ड होंगे ये प्राइवेट नहीं रहेंगे। इसका मतलब यह है कि आप प्रैक्टिस कर सकते हैं tableau के ऊपर, लेकिन आप अपना पर्सनल डेटा या कुछ ऐसा डेटा आप शेयर नहीं करेंगे because it's going to be public. एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आप tableau की प्राइसिंग में जाएँ ना, यहाँ पे अगर मैं tableau के ऊपर tableau public पे जाता हूँ और बल्कि मैं गूगल पे जाने के बाद यहाँ पे लिखता हूँ tableau प्राइसिंग, सो आप देखेंगे कि tableau जो है बेसिकली अच्छा खासा महंगा है। यहाँ पे चेक करें, पचहत्तर डॉलर, बतालीस डॉलर पर मंथ और फिफ्टीन डॉलर पर मंथ, और स्टूडेंट्स और टीचर के लिए अवेलेबल है। अब क्या लिमिटेशंस है अगर आप गौर करें, मेरे पास यहाँ पे वर्कशीट में एक्सपोर्ट का बटन ही नहीं एक्टिव हो रहा है, and there is no option to save my plot within my desktop app, और ये इस वजह से मैं सेव नहीं कर पाया। ठीक है, मेरे पास रजिस्टर वर्जन है but just for the teaching purposes I am using this tableau public. इसी वजह से मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप स्टूडेंट हैं या आप टीचर हैं, then please find this tableau for students या फॉर टीचर्स। तो स्टूडेंट्स के लिए भी ये फ्री है और टीचर्स के लिए भी फ्री है, you have to apply for that. अब आपने प्लॉट सेव कर लिया, इसको आप शेयर करें सोशल मीडिया के ऊपर, इसको थोड़ा सा रिफाइन कर लें ताकि लोग इसको सराहें, and then you can share your Tableau skills के मैंने ये tableau पे बनाया and people will love it. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। मेरा नाम है डॉक्टर अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ और उम्मीद है कि अभी तक आप सीख रहे होंगे। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम। इस लेक्चर में हम देखेंगे कि एरिया चार्ट्स क्या होते हैं और tableau में किस तरीके से बनाया जाता है। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। आप सीख रहे हैं ना? Let's jump into the screen. तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमारे पास एक सैम्पल डेटा है जो हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर डाउनलोड किया था, उसके ऊपर जाते हैं और उसे डेटा को यहाँ पे लेके आते हैं। तो मैं न्यू डेटा सोर्स पे क्लिक करता हूँ, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल पे करता हूँ और sample super store dot X L S X ये वाला डेटा जो है इसे लेके आता हूँ, एक्स एल एस का सॉरी। इस डेटा को यहाँ पे लाने के बाद हमारे पास ऑर्डर्स हैं, पीपल हैं, रिटर्न है। तो ये हमारे पास काफ़ी चीज़ें, मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ and here you can see कि हमारे पास ये वाला डेटा मौजूद है। मैं क्या करता हूँ, इस डेटा को इस तरीके से यहाँ पे ड्रैग कर देता हूँ। ड्रैग करने के बाद ये हमारे पास पूरे का पूरा डेटा जो है वो यहाँ पे आ गया। अब मैंने क्या करना है, इस जगह पे क्लिक करना है न्यू वर्कशीट के ऊपर। अगर मैं इसको आपको दिखाऊं तो आपके पास कुछ इस तरीके से यहाँ पे न्यू वर्कशीट होगी एक। मैं इस पर क्लिक करता हूँ और क्लिक करने के बाद यहाँ पे नई शीट बना के इसका नाम रख देते हैं एरिया चार्ट। एरिया चार्ट इसका नाम रखा है। अब वापस जाते हैं। अब हमने क्या करना है, यहाँ से दो चीज़ें सेलेक्ट करनी है जिसमें हम कोई भी चीज़ ले सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास काफ़ी डेटा सेट जो है यहाँ पे मौजूद है, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे सेल्स का डेटा है, हम इस पर सेलेक्ट का जो है वो बटन दबा देते हैं या हम इसे सेलेक्ट कर लेते हैं और सेल्स को उठा के हम यहाँ पे रोज़ के अंदर ले आते हैं। ठीक है, तो ये हमारे पास सेल्स आ गई हैं। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे कैटेगरी है, सिटी है, कंट्री है, customer ID, customer name, order date, order ID and there are many other things here. ठीक है, तो हम कोई भी एक चीज़ उठा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ऑर्डर डेट को उठाता हूँ और इसको उठा के हम यहाँ पे रख देते हैं। अब आप चेक करें कि हमारे पास ऑर्डर डेट के हवाले से यहाँ पे ये वाला चार्ट बन चुका है। हमने क्या करना है, अपनी राइट साइड पे जाना है और इस एरिया पे चार्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये हमारे पास इस तरीके से एरिया चार्ट जो है वो बन के आ जाएगा। मैं शो मी पे क्लिक करके इसको बंद कर देता हूँ। अब ये हमारे पास एरिया चार्ट एक बन चुका है। ठीक है, हम इसको एरिया चार्ट क्यों बोलते हैं, क्योंकि जितना भी एरिया होता है यहाँ से यहाँ तक का वो प्रॉपर शेडेड रीजन होता है। आप यहाँ से कलर भी चेंज कर सकते हैं, you can do a lot of other things. Second तरीका यह है कि आप यहाँ पे क्लिक करें, यहाँ पे लाइन पे क्लिक करेंगे तो ये लाइन चार्ट बन जाएगा, बार पे क्लिक करेंगे तो बार चार्ट बन जाएगा, एरिया पे क्लिक करेंगे तो ये एरिया चार्ट बन जाएगा। अब इसमें आप और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे पास इसी जगह के ऊपर सब कैटेगरी भी है, स्टेट भी है, सिटी भी है, कंट्री भी है। सो अगर हम कंट्री की बेस पे यहाँ पे एक कॉलम ऐड करेंगे देन यू विल सी कि हमारे पास कंट्री वाइज यहाँ पे डेटा आ जाएगा। ऑब्वियसली यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट्स का डेटा है तो ये कैटेगरी हमारे पास नहीं इस तरीके से काम करेगी। तो मैं इसको उठा के साइड पे ले आता हूँ।
यहाँ पे मैं सिटी का जो कॉलम है उसे ऐड करता हूँ और आप देखेंगे कि हमारे पास एरिया चार्ट बाय सिटी की बेस पे हमारे पास ये एरिया चार्ट बन चुका है। And you can also sort this based on your city. जो भी आपको डेटा चाहिए, जिस भी सिटी का चाहिए, आप उसकी बेस पे भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप फिल्टर्स पे जा सकते हैं और यहाँ से फिल्टर सेलेक्ट करने के बाद अपनी मर्जी से कोई भी जो सिटी है उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैं दो या तीन सिटी सेलेक्ट करता हूँ, यू विल सी कि उनका आपस में क्या डिफरेंस चल रहा है। तो एक तो तरीकाकार ये है, ठीक है। सेकंड ये है कि आप सिटी को उठाएं और कलर के ऊपर ले जाएं, so you will see different colours based on each city name, ठीक है। तो यहाँ पे आप होवर करेंगे तो आपके पास डिफरेंट सिटी के नेम्स आ जाएंगे, ठीक है। मैं यहाँ पे अगर, हम्म, कस्टमर नेम ही नहीं, प्रोडक्ट नेम को क्लिक करता हूँ और मैं टूल टिप पे ले जाता हूँ, देन यू विल सी कि हमारे पास प्रोडक्ट का नेम जो है वो भी आ जाएगा based on each tool tip. Tool tip क्या होती है कि जब भी आप कहीं पे होवर करते हैं तो आपके पास जो टेक्स्ट लिखा आता है उसको टूल टिप बोला जाता है। So here you can see कि हमारे पास अच्छा खासा जो है वो टूल टिप जो है वो हमारे पास आ रही है। अगर मैं यहाँ से सिटी को रिमूव करूँ and still you can see कि हमारे पास मल्टीपल जो नंबर्स ऑफ प्रोडक्ट हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। इसी वजह से एस्टेरिक का साइन जो है हमारे पास आ रहा है। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे, अ, कंट्री को कलर में डाल देता हूँ क्योंकि मेरे पास एक ही कंट्री है। You will see there is no much difference क्योंकि हमारे पास एक ही कंट्री है। Other thing we can do, we can actually add this product ID, तो हमारे पास ये भी यहाँ पे आ जाएगा। तो हमारे पास there are many product ID, filter and then add पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम सेलेक्ट कर सकते हैं अपनी, अ, प्रोडक्ट आईडी को based on our wild card entry. ये सारी की सारी प्रोडक्ट आईडीज़ हैं। ऑब्वियसली इतने ज़्यादा कलर्स हम ऐड करेंगे तो कोई सेंस नहीं बनेगी। बताने का मकसद ये है कि आपको वो चीज़ ऐड करनी है यहाँ पे which make sense. For example मैं कैटेगरी को कलर में ऐड करता हूँ, नाउ यू विल सी कि हमारे पास तीन कैटेगरी हैं, फर्नीचर की, ऑफिस सप्लाईज की और हमारे पास टेक्नोलॉजी की। नाउ इट मेक सेंस कि आप इस तरीके से इस एरिया चार्ट को यहाँ पे ऐड कर दें। और आपको मैंने पहले भी बताया कि अगर आप इस पर डबल क्लिक करते हैं then you can actually edit the axis, आप रिफर्स भी कर सकते हैं, कस्टम भी कर सकते हैं और टाइटल को भी चेंज कर सकते हैं, सेल्स पर ईयर भी कर सकते हैं, whatever you want to do you can do that. और यहाँ पे ईयर ऑर्डर डेट को भी आप चेंज कर सकते हैं, it's totally up to you. So Y axis और एक्स एक्सिस जो हैं वो आप अपनी मर्जी से चेंज कर सकते हैं। एरिया चार्ट हमें बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन देता है बेस्ड ऑन डिफरेंट थिंग्स। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से एरिया चार्ट को यूज़ करते हैं, बट आई वुड रिकमेंड कि जब भी आप एरिया चार्ट को यूज़ करें कम कैटेगरीज यानी कि लेस देन टेन या ट्वेल्व कैटेगरीज को आप यूज़ करें, यहाँ पे ज़्यादा को ना करें। ऑन दी अदर साइड जब आप एरिया चार्ट बना रहे होते हैं तो इट वुड बी नाइस कि आप अच्छे कलर्स का इंतखाब करें। और यहाँ से आप ओपेसिटी भी चेंज कर सकते हैं लाइक दिस। अब चेक करें कि आपका एरिया चार्ट बहुत डार्क है और यहाँ पे थोड़े से फेडेड कलर जो हैं वो आ रहे हैं, ठीक है। So this was area chart. मैंने tableau की प्लेलिस्ट का पूरा का पूरा लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और ये कोर्स जो है टोटली फ्री में आपके सामने हाजिर है। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं जहाँ पे आपको मैं इंशाल्लाह डैशबोर्ड्स बनाने सिखाऊंगा। Take care.
tableau को यूज़ करते हुए किसी भी प्लॉट के अंदर डिफरेंट फैसेट्स या डिफरेंट किस्म के जो ग्रुपिंग है एक प्लॉट के अंदर कैसे की जाती है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। तुम सीख रहे हो ना, that's great, let's jump into the screen. यहाँ पे आप देखें कि हमारे पास ये एक एरिया चार्ट है जो हमने पिछली वीडियो के अंदर बनाया था। आपने देखा था कि हमने कैटेगरी और सेल्स को ईयर ऑफ ऑर्डर और ईयर ऑफ ऑर्डर डेट यानी कि 2014, 15, 16 एंड 17 के ऑर्डर्स की बेस पे हमने सेल्स को यहाँ पे इस तरीके से एरिया चार्ट के अंदर बनाया था और हमने कलर किया था कैटेगरी की बेस पे। लेकिन अगर मैं यहाँ से कैटेगरी की बेस पे कलर ना करना चाहूँ और बल्कि मैं कैटेगरी को यहाँ पे तीन ग्रुप विंडो में लाना चाहूँ, what I can do, I can select this category और यहाँ पे इसको रोज़ के अंदर मैं ड्रैग करूँगा एंड हियर यू गो। यहाँ पे furniture, office supply and technology, तीन कैटेगरीज डिफरेंट बेस पे आपके सामने आ चुकी हैं। तो इसका मतलब यह है कि हमारे पास तीन वेरिएबल जो हमने ऐड किए हैं यहाँ पे, एक है year of the date order, या यहाँ पे जो डेट ऑर्डर है वो वाला, sum of the sales, and then हमने कैटेगरी को ऐड किया है। तो ये तीन हमने वेरिएबल्स यहाँ पे ऐड कर दिए। आप इसमें चौथा वेरिएबल भी ऐड कर सकते हैं based on different kind of things, और प्रोडक्ट नेम की बेस पे भी कर सकते हैं, रीजन की बेस पे भी कर सकते हैं, सेगमेंट की बेस पे भी, and you can do a lot of other things. अगर मैं कैटेगरी को यहाँ पे वापस लेके जाऊँ एंड यहाँ पे कलर के ऊपर इसे ड्रैग करूँ, यू विल सी कि इस तरीके से हमारे पास बन गया। अब मैं चाहता हूँ कि रीजन वाइज मैं इसको ग्रुप करूँ, then I can just take this region और यहाँ पे इसको मैं ऐड कर दूंगा। तो आप देखें कि छोटे-छोटे विंडोज़ बन गए हैं, सेंट्रल, ईस्ट, साउथ, वेस्ट, और ये हमारे पास चार जो हैं डिफरेंट किस्म की सब ग्रुपिंग हो चुकी है। ठीक है, आप इसके अलावा, इस रीजन के अलावा आप क्या कर सकते हैं, you can also do one other thing. वो क्या है कि आप सब कैटेगरी को यहाँ पे उठा के इस तरीके से रख दें। So this is how you can actually work on different things. मैं चाहता हूँ कैटेगरी यहाँ पे आए और सब कैटेगरी यहाँ पे आए, जस्ट ड्रैग एंड ड्रॉप आपने करना है तो आपके पास डिफरेंट किस्म के बॉक्सेस या फैसेट्स बन जाएंगे। इनको फैसेट्स बोला जाता है, क्यों? क्योंकि ये एक ग्रुप है, उसका डेटा आपके पास है, फिर दूसरा ग्रुप है, उसका डेटा है, फिर तीसरा, फिर चौथा। तो इस तरीके से आप डिफरेंट ग्रुप्स को यहाँ पे लेके आ सकते हैं। It's totally up to you, आपने किस तरीके से कलर स्कीम रखनी है, टूल टिप पे क्या रखना है, लेबल किस तरीके से चेंज करना है, डिटेल्स में आप क्या चाहते हैं। This is how you can actually manipulate your plots according to your needs. Next lecture में अब हम डैशबोर्ड देखने वाले हैं। लें जनाब, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई और अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ tableau के अंदर डैशबोर्ड कैसे बनाया जाता है। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल है और मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। वो तुसी सीख रहे हो ना, that's great. Let's jump into the Tableau screen. यहाँ पे सबसे पहला काम आपने क्या करना है, मैं यहाँ से जूम इन करता हूँ। यहाँ पे हम क्लिक करते थे मोस्ट ऑफ द टाइम यहाँ पे न्यू शीट क्रिएट करने में, लेकिन अब हमने न्यू शीट के बजाय यहाँ पे डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। जैसे मैं इस पे क्लिक करता हूँ तो ये हमारे पास इस तरीके से डैशबोर्ड आ जाता है। ठीक है, अब आप देखेंगे कि जितनी भी आपने शीट्स बनाई थी वो आपके पास यहाँ पे लेफ्ट साइड पे आ रही होंगी लाइक दिस, और ये सारी की सारी शीट्स को आप डैशबोर्ड के कंपोनेंट्स के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ से आप अपना साइज़ जो है उसे सिलेक्ट कर सकते हैं, रेंज अपनी और डिफरेंट किस्म के साइजेस जो हैं वो यहाँ से देख सकते हैं। आप डिफ़ॉल्ट पे भी सिलेक्ट कर सकते हैं and then you can also use this device preview, और यहाँ से भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं डिफरेंट किस्म की चीज़ों को। यूजुअली व्हाट हैपन्स कि आप यहाँ पे अपने डैशबोर्ड का साइज़ जो है वो खुद से सिलेक्ट करते हैं and then you put your range. आप फिक्स साइजेस भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे फिक्स साइज़ को चूज़ किया। कस्टम की बेस पे यहाँ पे मैं देख सकता हूँ कि कौन सी स्क्रीन पे मेरा डैशबोर्ड जो है वो बेस्ट फिट बैठेगा। जैसे आप डिफरेंट किस्म की वेबसाइट्स बनाते हैं तो आपको डिफरेंट डिवाइसेस की लेआउट का पता होना चाहिए। जैसे ये फुल स्क्रीन एच डी के अंदर आप देख सकते हैं 1024 मल्टीप्लाइड बाय 768 है, और फिर आपके पास डिफरेंट किस्म के डैशबोर्ड बोर्ड्स यहाँ पे जो हैं वो मौजूद हैं, जिसमें पावर पॉइंट की प्रेजेंटेशन का भी है, स्टोरी भी है, letter portrait, legal, A three, A four. ये आप पे डिपेंड करता है कि आपने किस किस्म के जो डेस्कटॉप है उस पर इसे यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे जेनरिक डेस्कटॉप को मैं चूज़ करता हूँ। चूज़ करने के बाद ये मेरे पास एक लेआउट आ गया। I can also change this one but it depends कि आप क्या चाहते हैं। फिर ऑटोमेटिक पे अगर आप क्लिक करें, the dashboard will resize to fit any screen it displays on, यानी कि ये डैशबोर्ड एक ऐसा डैशबोर्ड है, आप जहां कहीं भी इसको प्लेस करेंगे वो ऑटोमेटिकली रिस्पॉन्सिव वे के अंदर आपका डैशबोर्ड एडजस्ट हो जाएगा। And the best option is this one to choose, तो इस वजह से मैं यहाँ पे ऑटोमेटिक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। इट्स अप टू यू कि आपका डैशबोर्ड किस काम के लिए यूज़ हो रहा है। अगर आप पेपर्स के लिए यूज़ कर रहे हैं, you can also modify this according to your papers या पब्लिकेशन। थीसिस के लिए यूज़ करें तो आपको ए फोर साइज़ का पेपर जो है उसे देखना पड़ेगा। And there are many other things जो इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर हम चेक करेंगे। ये शीट्स हैं, शीट्स का मतलब है जितने भी हमने प्लॉट्स अभी तक बनाए हैं पिछले लेक्चर्स के अंदर वो सारे के सारे यहाँ पे मौजूद हैं। And I can just drag and drop on to here, और ये हमारे पास राइट साइड के ऊपर डैशबोर्ड यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है ड्रॉप शीट्स हेयर, या डिफरेंट किस्म के ऑब्जेक्ट्स आप यहाँ पे ड्रॉप कर सकते हैं। On the other side objects के अंदर यहाँ पे अगर आप चेक करें, the best practice is to actually drag and drop these objects from here. For example यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कंटेनर है। अगर आप वर्डप्रेस के ऊपर काम कर रहे हैं या एलिमेंटर का आपको पता है तो आपको पता होगा कि वहाँ पे डिफरेंट किस्म के कंटेनर्स होते हैं। कंटेनर्स का मतलब है कि आप एक, एक लाइन बना देते हैं, लेआउट बना देते हैं कि इतने एरिया के अंदर मैंने फलां चीज़ ऐड करनी है, फिर उसके राइट साइड पे मैंने ये चीज़ ऐड करनी है, लेफ्ट साइड पे ये चीज़ ऐड करनी है। So that's how you can actually use the power of containers here. और कंटेनर क्या होता है, जिसमें कोई चीज़ कंटेन करती है। तो आप बेसिकली बॉक्सेस बना के उसके अंदर ये सारी की सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जिसमें हॉरिजॉन्टल कंटेनर है, वर्टिकल है, टेक्स्ट है, एक्सटेंशन है, डेटा स्टोरी है, इमेज है, ब्लैंक कंटेनर है, वर्क फ्लो है, वेब पेज है, नेविगेशन है, डाउनलोड का बटन है, एंड देन फिल्टर्स हैं, and there are many other things like Einstein, discovery and so on and so forth. अच्छा, टाइल्ड पे अगर आप क्लिक करेंगे इसका मतलब ये है कि आप जो है बेसिकली हर चीज़ को कॉर्नर, या आप कह सकते हैं कि हर चीज़ का कॉर्नर जो है वो दूसरी चीज़ के साथ फिक्स होगा। फ्लोटिंग का मतलब है कि पूरा डैशबोर्ड कहीं ना कहीं आप जहाँ पे दिल आपका करता है आप चीज़ों को उठा के वहाँ पे रख सकते हैं और वो फ्लोट कर रही होंगे टू डी स्पेस के अंदर। बट टाइल्ड जो है वो एक दूसरे के साथ टाइल्ड अप होंगे। जैसे एक घर बनता है उसके अंदर आपको पता है कि ईंटों के साथ ईंटें जोड़ के हम आगे जो है वो काम करते हैं।
फ्लोटिंग के अंदर क्या होता है, एक ईंट यहाँ पे पड़ी है, दूसरी किसी और स्पेस में पड़ी है, तीसरी किसी और स्पेस में पड़ी है। So that's kind of floating space. तो टाइल्ड स्पेस को हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं। अच्छा जी, टाइल पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आप डैशबोर्ड का टाइटल भी शो कर सकते हैं, whatever you want to do. और मैं यहाँ से जूम आउट करता हूँ। अब देखते हैं कि जी यहाँ हमारे पास यहाँ पे डैशबोर्ड वन है। मैं यहाँ से इसका रीनेम कर लेता हूँ, या आप यहाँ से भी कर सकते हैं, it's totally up to you. मैं यहाँ से कैंसिल करके यहाँ पे रीनेम करता हूँ और इसको बोलता हूँ ज़ीरो एट डैशबोर्ड ज़ीरो वन, ठीक है। सो पहला डैशबोर्ड है हमारा, मैंने इसका टाइटल यहाँ पे दे दिया। What we can do now, we can actually drag and drop different things. और उससे पहले आपको पता है कि मैं यहाँ से एक वर्टिकल कंटेनर को सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया वर्टिकल कंटेनर, ठीक है। इसके अंदर मैं यहाँ से बार प्लॉट को ला के यहाँ पे ड्रैग कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मेरा बार प्लॉट यहाँ पे आ गया and this is kind of interactive bar plot जो हमने सबसे पहले बनाया था और उसको मैंने यहाँ पे ड्रैग कर दिया। सेकंड थिंग इज मैं एक और हॉरिजॉन्टल कंटेनर यहाँ पे ऐड करता हूँ। अब आप देखते हैं कि ऊपर भी ये जा रहा है, मैं ड्रैग करके ड्रॉप नहीं किया, सिर्फ मैंने बटन दबाया हुआ है एंड ये र-, यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी आ सकता है, यहाँ पे भी आ सकता है। सो मैं इसको यहाँ पे ऐड करता हूँ और बार प्लॉट के ऊपर मैं यहाँ पे कोई भी चीज़ ऐड कर सकता हूँ। से फॉर एग्जांपल मैं ये वाला बार प्लॉट ऐड करता हूँ, ठीक है। सो आप देख सकते हैं कि हमारे पास यहाँ पे ये वाला बार प्लॉट ऊपर आ गया, दूसरा बार प्लॉट नीचे आ गया। So I can do whatever I want to do. अब मुझे लगता है कि यार ये वाला बार प्लॉट जो है ये इट शुड बी हियर, तो मैं इसको ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकता हूँ। So it's totally kind of interactive bar plot. अब यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास ये बार प्लॉट जो है ये डिफरेंट किस्म की चीज़ें हमें शो करवा रहा है। होवर भी करते हैं तो चीज़ें आती हैं। यहाँ पे ये दूसरा बार प्लॉट है विच वी क्रिएटेड। अब मैं चाहता हूँ स्कैटर प्लॉट आए, तो मैं यहाँ से एक वर्टिकल कंटेनर उठाता हूँ, यहाँ पे राइट साइड पे रख के इधर मैं कह देता हूँ कि ये वाला स्कैटर प्लॉट आएगा एंड यू कैन सी कि यहाँ पे स्कैटर प्लॉट आ गया। ऑब्वियसली स्कैटर प्लॉट को शो करने के लिए you should actually do something like this, ठीक है। और अगर आप स्कैटर प्लॉट के ऊपर जाएं तो हमारे पास ये वाला एक स्कैटर प्लॉट था और ये डायनामिक स्कैटर प्लॉट था। अब आप कहते हैं कि यार ये वाला स्कैटर प्लॉट ठीक नहीं है, तो आप क्या करेंगे, बाकायदा इसको यहाँ से <coughs> डिलीट कर सकते हैं and then you can actually add, sorry यहाँ पे, ओके, तो ये हमारा स्कैटर प्लॉट था। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ and you can actually do a lot of things. For example मैं इसको रिमूव करता हूँ यहाँ से डैशबोर्ड से। अब मैं यहाँ पे एक और, अ, वर्टिकल कंटेनर ऐड करता हूँ। इस जगह पे कंटेनर को ऐड करने के बाद मैं यहाँ पे डायनामिक स्कैटर प्लॉट ले आता हूँ। तो ये मेरा डायनामिक स्कैटर प्लॉट आ गया। ऑब्वियसली यहाँ पे अब काफ़ी स्पेस जो है ऐसी मौजूद है जो डजेंट मेक एनी सेंस, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ से एक हॉरिजॉन्टल कंटेनर उठाता हूँ, इसको यहाँ पे ले आता हूँ और यहाँ पे लाने के बाद मैं यहाँ पे जियो प्लॉट या पॉपुलेशन का डेटा जो है उसे ऐड कर देता हूँ। नाउ यू कैन सी कि हमारे प्लॉट के अंदर डिफरेंट चीज़ें मौजूद हैं which make sense. For example यहाँ पे चेक करें कि हमारे पास बार प्लॉट भी है, ये वाला प्लॉट भी है and we can actually scroll down to this plot as well. और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं हमारे पास प्लॉट मौजूद है। और अगर आप गौर करें तो ये वाला प्लॉट हमारे पास यहाँ पे मौजूद है। अब आप देख सकते हैं कि यार यहाँ पे ना कोई इतना ख़ास खूबसूरत, अ, ये वाला जो है प्लॉट नहीं लग रहा, तो मैं यहाँ से डैशबोर्ड से इसे रिमूव करता हूँ। Now it should make sense like this. यहाँ पे हमारा पॉपुलेशन डेटा आ गया, यहाँ पे ये वाला वर्टिकल कंटेनर है। अब मैं इसको भी रिमूव करता हूँ just to make sense out of it, और यहाँ से मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ and here I can add another horizontal container just to the right of this. यहाँ पे डायनामिक स्कैटर प्लॉट ऐड कर देता हूँ। नाउ यू सी कि हमारे पास एक बेहतरीन किस्म का डैशबोर्ड जो है वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। So it's, it's up to you आप किस तरीके से इसे ऐड करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिफरेंट किस्म के फिल्टर्स आपके पास मौजूद हैं, लीजेंड्स भी इन्हें बोला जाता है। आप अपनी मर्ज़ी से सिलेक्ट और डीसेलेक्ट भी कर सकते हैं मेल फीमेल को, और यहाँ से आप अपना, अ, जो है वो डिफरेंट किस्म का जो स्केल है वो भी देख सकते हैं, पॉपुलेशन का जो ये वाला प्लॉट हमने बनाया था। और यहाँ पे एम्बार्क्ड, नल, नल को अगर हम निकाल दें और एक्सक्लूड इसे कर दें तो बाकी तीन बचेंगे, तो आपके प्लॉट यहाँ पे इस तरीके से आ जाएंगे। अब आपको चाहिए एक और प्लॉट आप इसमें ऐड करना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल कंटेनर ऐड कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे वर्टिकल कंटेनर ऐड करता हूँ like this, you will see कि आपका वर्टिकल कंटेनर सारी की सारी जगह जो है वो घेर लेता है, something like this. So this is a vertical container, और मैंने जहाँ पे इसे ड्रैग किया है यू, यू विल सी कि वो इस तरीके से पूरी की पूरी जगह घेर गया। अगर मैं यहाँ पे हॉरिजॉन्टल कंटेनर ऐड करूँगा सो यू विल सी कि या तो मैं पूरे डैशबोर्ड पे कर सकता हूँ या कम अज़ कम एक प्लॉट के नीचे मैं उसको ऐड कर सकता हूँ। और मैं चाहता हूँ बल्कि यहाँ पे नहीं, इसको यहाँ पे ऐड करूँ एज के नीचे, और यहाँ पे मैं एरिया चार्ट ऐड कर दूँ। So this is how you can actually dynamically create your whole dashboard, ठीक है। और आपके राइट साइड पे ये सारा कुछ इस तरीके से शो हो रहा होगा। ऑब्वियसली ये डैशबोर्ड तो बन गया है और आपके पास डिफरेंट किस्म की जो स्क्रीन्स हैं वो भी आ चुकी हैं, डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स भी आ चुके हैं। आप मल्टीपल प्लॉट्स को एक ही डैशबोर्ड में ऐड भी कर सकते हैं। It's totally up to you, but it should make sense, क्योंकि जो भी डैशबोर्ड हो it should make sense out of it. और उसके लिए आपको बेसिकली यहाँ पे इनके टाइटल्स चेंज करने पड़ेंगे हर, हर एक चीज़ के। राइट क्लिक करके एडिट टाइटल पे क्लिक करके you can actually do whatever you want to do. अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ एरिया चार्ट ऑफ सेल्स, इसको मैं ऐड करता हूँ, यू विल सी के एरिया चार्ट ऑफ सेल्स आ गया। डायनामिक स्कैटर प्लॉट की बजाय मैं लिख देता हूँ कि ये है जनाब Titanic fair to age plot, ठीक है। इसको मैं ओके कर देता हूँ और आप देखें यहाँ पे ये चेंज हो गया। बार प्लॉट की बजाय मैं यहाँ पे एम्बार्क्ड को लिख देता हूँ कि एम्बार्क्ड पॉइंट ऑफ टाइटैनिक, ठीक है। सो इसको मैं ओके कर देता हूँ और यहाँ पे वर्ल्ड पॉपुलेशन डेटा लिख देता हूँ, वर्ल्ड पॉपुलेशन डेटा, ठीक है। शीट नेम को कैंसिल कर देता हूँ एंड यू विल सी कि अब ये थोड़ी सी सेंस बनाने लग गया है। एक और तरीकाकार ये है कि आप टाइटल को यहाँ से बोल्ड भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ से बोल्ड किया एंड यू विल सी कि हमारे पास ये बोल्ड टाइटल जो है वो, ओ सॉरी, ये हमारे पास वर्ल्ड पॉपुलेशन, इसको सिलेक्ट करके मैं बोल्ड करता हूँ और ये हमारे पास बोल्ड हो चुका है। आप इसको भी बोल्ड कर सकते हैं, सिलेक्ट करें, बोल्ड करें, फॉन्ट भी चेंज कर सकते हैं, whatever you want to do you can do. Colour भी चेंज कर सकते हैं, but I usually like the bold titles. मैं इसको बोल्ड कर देता हूँ and here you go. So इस तरीके से आप डिफरेंट किस्म की चीज़ों के साथ, अ, प्ले आउट कर सकते हैं इनसाइड द डैशबोर्ड। और यहाँ से आप डिफरेंट किस्म के फिल्टर्स भी लगा सकते हैं, सेलेक्ट भी कर सकते हैं एक स्पेसिफिक सिटी को, एक्सेसरीज को, सब कैटेगरी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं और पीछे जाके आप एरिया चार्ट या डिफरेंट चार्ट्स के अंदर चेंजेस भी कर सकते हैं। This is how your dashboard looks like, ठीक है। अब डैशबोर्ड बन गया, ऑब्वियसली इसे सेव भी करना है या आपने public भी करना है, वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस डैशबोर्ड को कम्युनिटी में पब्लिश कर सकते हैं और लोग किस तरीके से इसको व्यू करेंगे एज अ स्टोरी डैशबोर्ड। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। tableau का डैशबोर्ड हमने पिछले लेक्चर के अंदर बनाया। इस लेक्चर के अंदर मैं आपको tableau का डैशबोर्ड पब्लिकली किस तरीके से आप शेयर कर सकते हैं लोगों के साथ और उसको शेयरेबल लिंक के साथ आप लोगों को बता सकते हैं कि ये देखो मेरी data visualization की स्किल्स कुछ इस तरीके से हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। भाई आप सीख रहे हो ना, that's good, let's jump into it. ये हमारा डैशबोर्ड है जो हमने पिछले लेक्चर के अंदर बनाया था, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है पूरी प्लेलिस्ट का, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। अच्छा, अगर आप यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे जाएंगे, यानी कि यहाँ पे टॉप राइट पे जाएंगे, तो यहाँ पे आपके पास फाइल का बटन आ रहा होगा, इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपके पास सेव टू tableau public आ जाएगा या save to tableau public as आ जाएगा। आप कंट्रोल एस भी दबा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। जैसे आप क्लिक करते हैं तो what happen is your connection has probably time out to reconnect Tableau server code. अच्छा जी, मैं इसको कंट्रोल, कंट्रोल एस करता हूँ तो यहाँ पे ये मेरे पास tableau public के साथ साइन इन जो है वो रिक्वेस्ट करेगा। I have to sign in here, और इसको साइन इन करने के लिए मैं यहाँ पे, अ, जूम आउट करता हूँ पहले, क्योंकि ज़ाहिर बात है मैं अपना ईमेल और बाकी चीज़ें नहीं बताना चाहता, तो इस वजह से just give me one second, मैं ताकि अपना पासवर्ड और आईडी जो है वहाँ पे ऐड कर लूँ।
ओके जी, तो जैसे मैंने यहाँ पे कंट्रोल एस पे क्लिक किया था, मैं दोबारा से आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे आप जाके कंट्रोल एस पे क्लिक करते हैं, सेव टू tableau public आ जाएगा। ऑब्वियसली आपको अपनी आईडी बनानी पड़ेगी और गूगल क्रोम के ऊपर आपकी आईडी जो है वो चलनी होगी। अगर आपके पास tableau public की आईडी नहीं है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि पहले tableau public की आईडी बना लें और आप tableau public को यहाँ से साइन इन कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे साइन इन पे बटन पे क्लिक करता हूँ, then it will ask me कि साइन इन करो, तो मैं यहाँ पे भी साइन इन कर लेता हूँ। साइन इन करने के बाद ये इस तरीके से मेरे पास ये पूरे का पूरा साइन इन हो जाएगा and then this is my tableau public. और अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे जैसे मैंने कंट्रोल एस दबाया था, कंट्रोल एस दबाने से ये मेरे पास इस तरीके से ये आ जाएगा कि आप, अ, publish this workbook will make it available on the public. ठीक है, तो वर्कबुक का टाइटल मैं यहाँ पे बता सकता हूँ और पूरी की पूरी वर्कबुक को, को भी यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ, या मैं कुछ भी यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ टेस्ट डैशबोर्ड, मैं इसे सेव करता हूँ। सेव करने के बाद ये मेरे पास जो सारे के सारा व्यूज़ है ये ऑनलाइन जा रहा है और इसको फेच कर रहा है। It will take some time और, uh, स्टेप एट बाई एट जो है इस पर काम करेंगे। It will take some time like this और आपके सामने ये आपको टाइम भी बता रहा होगा और आपका डेटा जो है वो tableau public के ऊपर लाइव चला गया। एक तनबीह मैं यहाँ पे आपको कर दूँ कि प्लीज़ आपने कभी भी अपना पर्सनल डेटा यहाँ पे शेयर नहीं करना। You have to share only the things which you don't really want to share with public, you, you really want to share with public. अच्छा, मतलब ये है, इंग्लिश में रहने देते हैं, urdu में बताता हूँ कि tableau public पे सिर्फ वो चीज़ आपने पब्लिश करनी है जो आपका सेंसिटिव डेटा नहीं है, यानी कि आपकी रिसर्च का डेटा ना हो। ये ना हो कि तुसी रिसर्च वाला डेटा यहाँ पे, अ, पब्लिश कर दो। तो ये आपका डैशबोर्ड है। ऑब्वियसली ये डैशबोर्ड आप किसी भी तरीके से इसको सेट भी कर सकते हैं और ये डैशबोर्ड जो है, अम, आप डिफरेंट तरीके से देख भी सकते हैं। अगर आप व्यू इन tableau public पे क्लिक करेंगे तो ये डैशबोर्ड, डैशबोर्ड एडिट होके भी आ जाएगा and then you can select different kind of things here. और यहाँ पे आपको पता है क्योंकि ये वेबसाइट की लेआउट है, then you have to change the layout on your data set in your tableau public. और आप यहाँ पे जाके इसकी लेआउट को एडिट भी कर सकते हैं and you can do different kind of things here. ठीक है जी, तो ये बेसिकली डैशबोर्ड इस तरीके से public हो गया। यहाँ पे जितने लोगों ने देखा वो व्यूज़ आ जाएंगे, स्टार भी आ जाएंगे and then you can also see कि कब पब्लिश हुआ, कब अपडेट हुआ। अब जैसे ही मैं यहाँ पे इस tableau public की लेआउट को थोड़ा सा मॉडिफाई करने की कोशिश करता हूँ, लाइक दिस, कंट्रोल एस दबाता हूँ, कंट्रोल एस दबाने के बाद ये tableau, अ, टेस्ट डैशबोर्ड जो है ये मेरा चला जाएगा। मैं इसको सेव करता हूँ, वो कहते हैं पहले से मौजूद है, इसको ओवरराइट करना। मैंने कहा yes, it will process the same thing again. और यहाँ पे आप देखेंगे ये सेम थिंग प्रोसेस हो रही है। और अगर मैं जूम इन करके दिखाऊं, यू कैन सी कि हमारे पास सेम थिंग जो है वो प्रोसेस हो रही है। और इसके बाद ये ऑटोमेटिकली इसे ओपन कर देगा जैसे ये कंप्लीट होगा। आपके इंटरनेट की स्पीड पे डिपेंड करता है, तो मेरे पास इंटरनेट की स्पीड कुछ इस तरीके से है, तो हियर यू गो, तो आपके पास ये पूरे का पूरा डैशबोर्ड इस तरीके से शो हो जाएगा। ये बिल्कुल एक सैम्पल डैशबोर्ड है, आप इसमें अपनी तरफ से चार चाँद लगा सकते हैं, it's totally up to you and then you can actually play with this dashboard. ठीक है जी। सो ये एक स्मॉल सा डैशबोर्ड मैंने आपको बना के दिखाया। अगर मैं यहाँ पे tableau public के ऊपर क्लिक करूँ, यू कैन सी कि मेरे जो, अ, काफ़ी जो लोग हैं विज ऑफ द डे अगर आप देखें यहाँ पे तो आपको नज़र आएगा कि देयर आर मैनी पीपल जो ऑटोमेटिकली डैशबोर्ड्स बना के अपलोड कर रहे हैं। बड़े बड़े आला किस्म के डैशबोर्ड हैं, जैसे ये वाला एक डैशबोर्ड है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे यू विल सी कि वकार अहमद शेख हैं कोई, इन्होंने tableau public के ऊपर ये अपना डैशबोर्ड जो है उसे ऐड किया हुआ है। सो इस तरीके से आप डैशबोर्ड जो है वो बना के लोगों को दिखा सकते हैं। और ये व्यूज़ आपके सामने आते हैं, यानी कि दस सौ चौरासी, यानी कि एक हज़ार चौरासी लोगों ने देखा है, बाईस लोगों ने इसे स्टार किया है, स्टार का मतलब ऐड टू फेवरेट है। और यहाँ पे आप डिफरेंट किस्म के हैशटैग यूज़ करते हैं, it's a kind of social media या कम्युनिटी ऑफ tableau public. और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे सिर्फ यही नहीं, आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं, इसको इमेज के तौर पे भी, क्रॉस टैब के तौर पे भी, पावर पॉइंट भी और tableau वर्कबुक के तौर पे भी। मैं इसको tableau वर्कबुक के तौर पे यहाँ पे डाउनलोड करता हूँ और जैसे मैं इसको डाउनलोड करता हूँ ये वर्कबुक मेरे पास आ जाती है। मैं इस वर्कबुक को अगर मैं डाउनलोड में जाके इस वर्कबुक को राइट क्लिक करके ओपन विद tableau करूं, देन प्रोबेबिलिटी है कि ये वर्कबुक मेरे पास जो है वो ओपन हो जाएगी। And I can actually play with this dashboard, और मैं अपनी मर्ज़ी से अपने डेटा के ऊपर भी सेम किस्म का डैशबोर्ड जो है वो बना सकता हूँ। So it's totally up to you, आप किस तरीके से इस तरह के डैशबोर्ड्स को देख सकते हैं। और यहाँ पे आप देखें कि, uh, maintenance update for Tableau public is available. Uh, मैं यहाँ पे इसे क्लिक करता हूँ एंड हियर यू गो, ये पूरे का पूरा डैशबोर्ड जनाब आपके सामने हाजिर है, किस तरीके से बना है, किसने बनाया है, और वो पूरी की पूरी वर्कबुक यहाँ पे मौजूद है। That's the beauty of Tableau community, Tableau public. आप अपने डैशबोर्ड भी शेयर करें। अब की असाइनमेंट आप लोगों की ये है कि प्लीज़ आप अपना कोई भी एक डेटा सेट उठाएँ, उसका कमाल का डैशबोर्ड जो है वो बनाएँ और उस डैशबोर्ड का लिंक कमेंट सेक्शन में पेस्ट करें ताकि बाकी लोग भी देखें और आपको सराहें भी और कमेंट्स या स्टार करके आपके डैशबोर्ड को और भी ज़्यादा, अ, जो है वो पॉपुलैरिटी की तरफ लेके जाएं। क्योंकि tableau public जो है विज ऑफ द डे यानी कि विजुअलाइजेशन ऑफ द डे के तौर पे डिफरेंट किस्म के डैशबोर्ड पे शो करता है। अपना ख्याल रखें, नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं और tableau के बारे में हम और भी बहुत कुछ सीखने वाले हैं। Take care, see you in the next one. अल्लाह हाफिज़।